हेलो एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम सभी बच्चों को। कैसे हो आप सभी? हाँ जी गाइस, फटाफट सभी बच्चे आ जाइए। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद सभी बच्चों को जय हिंद भाई। सेशन को एक बार लाइक कर देंगे एंड शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के साथ। सब बच्चे सभी ग्रुप्स वगैरह में जितने भी आपके पास है सभी के सभी जगह एक बार सेशन को शेयर कर देना भाई। Good morning everyone, good morning, जय हिंद, जय हिंद सभी बच्चों को जय हिंद। तो गाइज आज स्टार्ट करने वाले हैं हम permutation and combination chapter complete आपको करवाने वाला हूं। एक से एक सभी पॉइंट हम इसके अंदर डिस्कस करने वाले हैं सभी के सभी, ठीक है। एक बार मैं शेयर कर देता हूं, एक मिनट रुको। हाँ जी, जय हिंद, जय हिंद सभी को जय हिंद। बढ़िया है हम तो, बढ़िया चल रहा है। How are you sir? बहुत बढ़िया। चलो तो स्टार्ट करें गाइस आज के सेशन को। सभी रेडी हो? एक बार जय हिंद कमेंट कर दो फटाफट। सभी बच्चे रेडी हो? एक बार जय हिंद कमेंट कर दो फटाफट, ठीक है। हाई जोश के साथ सभी बच्चे जय हिंद कमेंट कर देंगे। फिर स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। बहुत बढ़िया, चलो permutation and combination guys chapter important है क्योंकि तीन से चार क्वेश्चन कम से कम आते हैं भाई, और बाकी यूपीएससी को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हम, किसी भी चैप्टर में से कितने भी क्वेश्चन यूपीएससी दे सकती है, लेकिन कम से कम तीन से चार क्वेश्चन इस चैप्टर में से 101% एग्जाम के अंदर आते हैं। और बहुत ही इजी चैप्टर है, बिल्कुल इजी चैप्टर है। और दूसरा परमुटेशन कॉम्बिनेशन, ये जो चैप्टर है वो आपका प्रोबेबिलिटी चैप्टर के अंदर भी काफी मदद करता है, इसलिए ये चैप्टर और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है बच्चे, तो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा chapter permutation and combination chapter. Clear? तो देखिए सबसे पहले हमारे पास जो पहली डेफिनेशन आती है बच्चे, वो डेफिनेशन आती है हमारे पास फैक्टोरियल की, कि फैक्टोरियल क्या होता है। ठीक है, तो हमारे पास एक रिजल्ट होता है एन फैक्टोरियल। एन फैक्टोरियल जिसको हम इस तरीके से डिनोट करते हैं। एन फैक्टोरियल का मतलब होता है product of first n natural number. पहले एन नेचुरल नंबर की अगर हम प्रोडक्ट कर देंगे, मतलब वन इंटू में टू इंटू में थ्री इंटू में four up to so on multiply में एन। तो product of n natural number, तो एन नेचुरल नंबर की जो प्रोडक्ट होती है फर्स्ट एन नेचुरल नंबर की, जिसको हम एन फैक्टोरियल से डिनोट करते हैं। तो जैसे अगर लिखा हुआ है फाइव फैक्टोरियल, तो फाइव फैक्टोरियल का मतलब है product of first five natural number, one into में टू इंटू में थ्री इंटू में फोर इंटू में कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, जो हमारे के पास किसके इक्वल होता है, एक सौ बीस के इक्वल होता है। तो अगर फाइव फैक्टोरियल लिखा हुआ है, फाइव फैक्टोरियल का मतलब है product of first five natural number. और अगर लिख दूं मैं फोर फैक्टोरियल, तो फोर फैक्टोरियल का मतलब हो गया product of first four natural number. Clear है बात? अगर हम लिख दें सेवन फैक्टोरियल, तो इसका मतलब product of first seven natural number, product of first seven natural number. Clear है बात? हाँ जी, डेफिनेशन क्लियर है फैक्टोरियल की? हाँ जी, कमेंट करके फटाफट सब बच्चे बताएंगे। Good morning everyone, good morning, good morning, good morning सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग। बहुत बढ़िया। तो फैक्टोरियल का मतलब यही होता है बच्चे कि product of first n natural number, जितने भी नंबर हैं जिसके भी आगे फैक्टोरियल लगा हुआ है उन सभी नंबर्स की हम क्या कर देंगे, प्रोडक्ट कर देंगे। क्लियर है एवरीवन? जी सर क्लियर है, शाबाश, कमेंट करके फटाफट बताओ। क्लियर है बच्चे? क्लियर है? चलो एन फैक्टोरियल को हम ऐसे भी लिख सकते हैं बच्चे, एन फैक्टोरियल को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, एन फैक्टोरियल, एन फैक्टोरियल को हम लिखेंगे एन इंटू में एन माइनस वन इंटू में एन माइनस में टू इंटू में up to so on three into में टू इंटू में वन, मतलब मैंने उल्टा लिख दिया, ठीक है। तो product of first n natural number होता है, तो वन इंटू में टू इंटू में थ्री अप टू सो ऑन कहां तक जाएगा, ये एन तक जाएगा। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, n factorial is equal to होता है हमारे पास एन मल्टीप्लाई में एन माइनस वन का फैक्टोरियल। क्लियर है? एन मल्टीप्लाई में एन माइनस वन का फैक्टोरियल। जैसे देखो एक चीज देखो, जैसे हमारे पास सेवन फैक्टोरियल है तो इसको मैं लिख सकता हूं सेवन मल्टीप्लाई में सिक्स मल्टीप्लाई में फाइव मल्टीप्लाई में फोर मल्टीप्लाई में थ्री मल्टीप्लाई में टू मल्टीप्लाई में कितना वन। तो ये हो गया product of first seven natural number, है ना। तो अगर हम बात करें सेवन मल्टीप्लाई में इतने रिजल्ट की अगर मैं बात करूं तो इतना रिजल्ट क्या है, product of six natural number. पहले छह नेचुरल नंबर की प्रोडक्ट है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, सिक्स फैक्टोरियल लिख सकता हूं। तो यही रिजल्ट है, ऐसे ही लिख सकते हैं। एन फैक्टोरियल को हम लिख सकते हैं एन इंटू में एन माइनस वन का फैक्टोरियल। तो अगर हम एन का फैक्टोरियल हटाएंगे तो वो उसके एक कम वाले के साथ चला जाता है। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं एन इंटू में एन माइनस वन, तो एन माइनस वन का फैक्टोरियल हटाएंगे तो वो किसके साथ चला जाएगा, इससे एक कम रिजल्ट के साथ चला जाएगा, एन माइनस टू फैक्टोरियल के साथ चला जाएगा। क्लियर है बात? हाँ जी क्लियर है, क्लियर है सर। मुझे मैथ से बहुत डर लग रहा है। भाई मेरे डरने से क्या बात, डरने वाली क्या बात हो गई इसमें, है? कॉपी पेन उठा और लग जा भाई मेहनत करने, डरने वाली क्या है? कोई भूत थोड़ी खड़ा है भाई, मैथ भूत थोड़ी है जिससे आपको डरना है, है बच्चे? चलो नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रॉपर्टीज की। सबसे पहली प्रॉपर्टी कि एन फैक्टोरियल जो डिफाइंड होता है वो सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव इंटीजर्स के लिए ही आपका डिफाइंड होता है। एन फैक्टोरियल मतलब फैक्टोरियल जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ आपका पॉजिटिव इंटीजर्स पे ही डिफाइंड होता है, नेगेटिव नंबर पे और फ्रैक्शनल पे आपका फैक्टोरियल डिफाइंड नहीं होता। तो पहली प्रॉपर्टी इसकी है कि फैक्टोरियल आपका किस पे डिफाइंड होता है बच्चे? सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव इंटीजर्स पे ही डिफाइंड होता है। सेकंड पॉइंट इसमें है कि एन फैक्टोरियल को आप लिख सकते हैं, एन फैक्टोरियल को आप लिख सकते हैं एन इंटू में एन माइनस वन का फैक्टोरियल। तो सेकंड प्रॉपर्टी इसकी ये है बच्चे। Third property zero factorial, zero factorial की वैल्यू जो होती है वो वन होती है, याद रखना। जीरो फैक्टोरियल की वैल्यू क्या होती है आपके पास? वन होती है। दूसरा कि टू फैक्टोरियल है, दो फैक्टोरियल है, एक एक्स फैक्टोरियल है, एक वाई फैक्टोरियल है, आर इक्वल. देखिए दो फैक्टोरियल है, एक x factorial equal to y factorial, ठीक है, एक्स फैक्टोरियल इक्वल है वाई फैक्टोरियल के। तो उस केस में पहला केस ये, ये कब पॉसिबल होगा? जब या तो x is equal to y हो, एक केस ये है कि जब x की वैल्यू y के इक्वल हो तब ये पॉसिबल है। दूसरा जब x की वैल्यू आपकी जीरो हो और एंड y की वैल्यू आपकी वन हो तब ये पॉसिबल है। और तीसरा जब x की वैल्यू आपकी वन है एंड y की वैल्यू आपकी क्या है, जीरो है, तब ये पॉसिबल है। क्लियर? तो एक तो केस ये है कि जब x और y दोनों इक्वल होंगे तब आपका x factorial y factorial के इक्वल होगा। दूसरा अगर आपका x zero है और y अगर आपका वन है तब भी x factorial y factorial के इक्वल होगा, क्योंकि जीरो फैक्टोरियल की वैल्यू वन होती है और वन फैक्टोरियल की वैल्यू भी वन होती है। तीसरा कि अगर आपका x one है और y zero है तो उस केस में भी x factorial y factorial के इक्वल होता है। क्लियर है बातचीत? भाई स्पैम मत कर, स्पैम मत कर, क्योंकि स्पैम मत कर भाई, ठीक है, लास्ट बार बोल रहा हूं, स्पैम मत कर।
जितना ध्यान पढ़ा स्पैम करने में है बढ़िया है, उससे पढ़ लेता हूं भाई, ठीक है ना, पढ़ ले। क्लियर है बात? कोई क्वेश्चन नहीं छूटेगा बच्चे, कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, हर टाइप का क्वेश्चन मैं आपको यहां पे कवर करवा दूंगा। क्लियर है बात? हाँ जी, प्रॉपर्टी क्लियर है बच्चे? शाबाश, कमेंट करके बताओ प्रॉपर्टी क्लियर है? ठीक है भाई, मोहब्बत से ओपी है मामला, बहुत बढ़िया। प्रॉपर्टी क्लियर है? एक्स और वाई जीरो कब होगा भाई? वो तो क्वेश्चन पे डिपेंड करता है। एक्स और वाई जीरो है तो भी वन इक्वल ही होगा बच्चे, क्योंकि जीरो फैक्टोरियल भी वन होता है, जीरो वाई की वैल्यू भी जीरो है तो जीरो फैक्टोरियल वन होता है, तो उस केस में भी दोनों इक्वल ही रहेंगे। क्लियर है बातचीत? डन है, आगे बढ़े बच्चे, नेक्स्ट देखो, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट इसमें एक चीज मैं और बता देता हूं थोड़ी सी फैक्टोरियल के बारे में। देखिए बच्चे, अगर आप फैक्टोरियल को डायरेक्ट ऐड नहीं कर सकते, जैसे मान लो थ्री फैक्टोरियल है प्लस में अगर टू फैक्टोरियल है तो आप इसको ऐसे नहीं लिख सकते कि ये इक्वल टू फाइव फैक्टोरियल होगा। आप फैक्टोरियल को डायरेक्ट ऐड नहीं कर सकते हैं, पहले इनकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी और वैल्यू निकाल के आपको ऐड करना पड़ेगा। जैसे थ्री फैक्टोरियल प्लस में टू फैक्टोरियल है तो थ्री फैक्टोरियल का मतलब product of first three natural number, तो वो आएगी आपके पास सिक्स, प्लस में टू फैक्टोरियल की वैल्यू हो गई टू, तो ये आ जाएगा आपके पास एट। तो फैक्टोरियल को अगर ऐड करना है तो आप डायरेक्ट इसको ऐसे ऐड नहीं कर सकते, पहले वैल्यू निकाल के आपको ऐड करना पड़ेगा। चलो क्लियर है बातचीत इतनी? हाँ जी। दूसरा माइनस के केस में भी सेम है और डिवाइड के केस में भी सेम है। अगर थ्री फैक्टोरियल को डिवाइड करना है मान लो, ठीक है, किससे, टू फैक्टोरियल से, तो आप डायरेक्ट ऐसे डिवाइड नहीं कर सकते हैं। जैसे मान लो फोर फैक्टर, इसको पहले वैल्यू निकालनी पड़ेगी, तो ये आ जाएगा सिक्स अपॉन में टू, तो ये इससे कैंसिल होके कितना आ जाएगा अपने पास आंसर थ्री आ जाएगा। मान लो यहाँ पे है four factorial divide by two factorial, तो आप इसको डायरेक्ट ऐसे कैंसिल नहीं कर सकते हैं, पहले आपको इसकी वैल्यू निकालनी है, उसके बाद आप इसको कैंसिल कर सकते हैं। हाँ, अगर आपका ऐसा है कि थ्री फैक्टोरियल के डिवाइड में अगर आपका थ्री फैक्टोरियल है तब आप इसको ऐसे कैंसिल करके वन लिख सकते हैं। क्लियर है बातचीत? डन है? हाँ जी डन है। तो अगर आपको दो फैक्टोरियल को ऐड करना है या माइनस करना है या मल्टीप्लाई करना है या डिवाइड करना है तो आप सबसे पहले उसकी वैल्यू निकालेंगे, उसके बाद इसको ऐड माइनस मल्टीप्लाई या डिवाइड करेंगे। डायरेक्ट आप मल्टीप्लाई, डायरेक्ट आप ऐड इसमें नहीं कर सकते हैं, ये बात आप ध्यान रखना बच्चे, ये बात आप ध्यान रखना। क्लियर है बातचीत? चलो हाँ जी, अब आता है अपना मेन, यहाँ से स्टार्ट होता है बच्चे फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग, यहाँ से आपका मेन स्टार्ट होता है। मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल का क्वेश्चन एग्जाम में 101% आता है और इसके बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं मल्टीप्लिकेशन को, बहुत सारे टाइप के। मैं आपको सारे टाइप कवर करवाने वाला हूं, ए से लेके जेड, कोई भी टाइप का एग्जाम्पल हम नहीं छोड़ने वाले हैं। मैंने इसके अंदर बहुत सारे एग्जाम्पल ऐड किए हैं, ठीक है, इस पीपीटी के अंदर, ताकि आपका हर टाइप का एग्जाम्पल, हर टाइप की डेफिनेशन, सब चीजें आपकी कवर हो जाए। तो यहाँ पे हमारे पास दो टाइप के फंडामेंटल प्रिंसिपल आते हैं, एक आता है हमारे पास एडिशन प्रिंसिपल और एक आता है हमारे पास मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल, ठीक है। तो दोनों में से सबसे पहले हम बात करते हैं एडिशन प्रिंसिपल की। एडिशन प्रिंसिपल में क्या होता है बच्चे, एडिशन प्रिंसिपल में हमारे पास दो अलग-अलग काम होते हैं अलग-अलग तरीके से। जैसे फॉर एग्जांपल, मैं एग्जांपल के थ्रू आपको समझाता हूं। देखिए ये कहता है कि there are 15 gates to enter a city from north side. North side से एंटर, सिटी में एंटर करने के लिए कितने गेट दिए हुए हैं, 15 गेट दिए हुए हैं। और 10 gates are enter to city from east side. East side से एंटर करने के लिए कितने दिए हुए हैं, 10 गेट दिए हुए हैं। ये कहता है how many way a person can be enter the city. तो ये कहता है कि टोटल कितने वे से एक पर्सन जो है उस सिटी के अंदर एंटर कर सकता है। एक चीज देखिए, एक सिटी है मान लो इस तरीके से, ठीक है, ये एक सिटी है। तो इस सिटी में एंटर करने के लिए इसने नॉर्थ साइड से 15 गेट दे दिए और ईस्ट साइड से मैं मान लेता हूं, यहां मैंने इस साइड को ईस्ट मान लिया, ईस्ट साइड से एंटर करने के लिए उसके पास कितने 10 गेट दे दिए। अच्छा, उसके पास टोटल कितनी चॉइस है, 15 और 10, टोटल 25 चॉइस है कि वो इस सिटी के अंदर एंटर करने के लिए उसके पास टोटल कितनी चॉइस हो गई, 25 चॉइस हो गई। तो उसको ये कहता है कि how many way एक person can be enter the city, total कितने तरीके से उस सिटी के अंदर जा सकता है। तो 15 यहाँ पे चॉइस है, 10 यहाँ पे चॉइस है, तो टोटल वो 25 तरीके से उस सिटी के अंदर एंटर कर सकता है। तो एडिशन प्रिंसिपल में क्या होता है कि जितने नंबर ऑफ वे आपके पास है डिफरेंट डिफरेंट, जैसे एम डिफरेंट वे आपको गिवन है, दूसरा आपको अनदर वर्क मतलब दूसरा जो है दूसरा रिजल्ट भी आपको गिवन है जिसके अंदर एन डिफरेंट वे है, तो टोटल नंबर ऑफ वे क्या हो जाएंगे, एम प्लस एन हो जाएंगे। उसके अंदर हम क्या कर देते हैं, जो भी आपके पास नंबर ऑफ चॉइस है उनको ऐड कर देते हैं। तो एडिशन प्रिंसिपल में नंबर ऑफ चॉइस को क्या किया जाता है, ऐड किया जाता है आपके पास। जैसे यहां पे 15 चॉइस थी, यहां पे आपके पास 10 चॉइस थी, तो टोटल मिला के आपके पास 25 चॉइस हो गई कि आप 25 तरीके से उस सिटी के अंदर क्या कर सकते हो, एंटर कर सकते हो। क्लियर है बातचीत? हाँ जी बच्चे क्लियर है, इतना क्लियर है?
क्लियर है बातचीत? हाँ जी, 25 तरीके से हम उस सिटी में एंटर कर सकते हैं। क्लियर है बातचीत? डन है? हाँ जी, इतना मामला ओपी है, एकदम क्लियर बात, सिंपल, एकदम क्लियर, बहुत बढ़िया। इसका एक एग्जांपल और देखते हैं बच्चे। देखो जैसे ये कहते हैं there are 15 students in a class in which 10 are boys. Boys कितने हैं अपने पास? बॉयज हैं 10 स्टूडेंट्स, ठीक है, एंड 5 आर गर्ल्स, तो गर्ल्स कितनी है यहाँ पे? 5। क्लियर? ये कहते हैं the class teacher select either a boy और a girl for monitor of the class, in how many way this class teacher can make this selection. तो ये कहता है कि टोटल कितने तरीके से ये सिलेक्शन जो है वो बना सकता है। देखिए एक बच्चे, हमारे पास 10 लड़के हैं और 5 लड़कियाँ हैं, तो टोटल स्टूडेंट कितने हैं? 15। अब क्लास टीचर की अपनी मर्जी है कि वो इन 15 में से किसी को भी मॉनिटर बना सकता है। तो 15 में से किसी भी एक को वो क्या बना सकता है? मॉनिटर बना सकता है। तो टोटल कितने तरीके से वो मॉनिटर बना सकता है? अब एक ही स्टूडेंट को मॉनिटर बनाना है तो उसके पास कितनी चॉइस है? 15 चॉइस है। तो वो टोटल 15 तरीके से मॉनिटर जो है क्लास में बना सकता है। तो यहाँ पे जितने नंबर ऑफ बॉयज थे, जितने नंबर ऑफ गर्ल्स थी, उनको क्या कर दिया? ऐड कर दिया। तो टोटल कितने आए? 15 स्टूडेंट। तो वो 15 टोटल उसके पास क्या आ जाएँगे? नंबर ऑफ चॉइस आ जाएगी। तो ये आपके पास क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। क्लियर है बच्चे? क्लियर है? बहुत बढ़िया। हाँ जी, एकदम क्लियर, कोई डाउट? एकदम क्लियर है, बातचीत डन है भाई यहाँ तक। तो यहाँ पे एडिशन प्रिंसिपल में यही होता है बच्चे, एडिशन प्रिंसिपल में जो भी आपके पास अलग-अलग चॉइस होती है उन सबको ऐड कर दो तो वो आपके पास टोटल नंबर ऑफ चॉइस आ जाती है, टोटल नंबर ऑफ वे आ जाते हैं। तो जैसे यहाँ पे 10 लड़के थे, 5 लड़कियाँ थी, टोटल ऐड कर दिया तो 15 हो गई, तो उसके पास 15 चॉइस हो गई टोटल। क्लियर? अब बात करते हैं मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल की। मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल में क्या होता है कि मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल में एक से ज्यादा काम होते हैं। मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल में एक से ज्यादा काम होते हैं और जो दूसरा काम होता है वो पहले काम पे डिपेंड होता है। दूसरा काम जो है वो पहले काम पे डिपेंड करता है। मैं आपको एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ, एग्जांपल के थ्रू समझिए। जैसे ये कहता है कि there are 3 routes to travel from city A to B. A से बी जाने के लिए, from A to B, A से बी जाने के लिए उसके पास टोटल कितने रूट हैं? 3 रूट हैं। And 4 routes travel from city B to C, B से सी जाने के लिए, बी से सी जाने के लिए उसके पास 4 रूट है। And 7 routes from city C to D, C से डी जाने के लिए उसके पास 7 रूट है।
In how many different routes a man can be travel from city A to D. A से डी जाना है बंदे को, ठीक है, by city B and C, B और सी सिटी से होकर जाना है। अब देखो यहाँ पे आपका मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल लगेगा। देखो ए से बी जाएँगे तो उसके पास तीन रास्ते हैं बच्चे, उसके पास कितने रास्ते हैं? तीन रास्ते हैं। हो सकता है वो इस रास्ते से जाए, हो सकता है इस रास्ते से जाए, हो सकता है इस रास्ते से जाए। और बी से सी जाने के लिए उसके पास चार रास्ते हैं बच्चे। बी से सी जाएगा तो वो चार रास्ते हैं, हो सकता है इस रास्ते से जाए, हो सकता है इसके जाए, इसके जाए, इसके जाए। मतलब जैसे जैसे वो आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे नंबर ऑफ चॉइस भी क्या हो रही है उसके पास डिफरेंट हो रही है। तो इस टाइप के अंदर, इस टाइप के क्वेश्चन के अंदर हमारे पास क्या लगता है, मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल लगता है। हम क्या करेंगे, ए से बी जाने के लिए हमारे पास थ्री चॉइस है। ए से बी जाने के लिए कितनी चॉइस है, थ्री चॉइस है। मल्टीप्लाई में बी से सी जाने के लिए हमारे पास फोर चॉइस है। मल्टीप्लाई में सी से डी जाने के लिए हमारे पास सेवन चॉइस है। तो इनकी मल्टीप्लाई कर दो, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। तो ये आ जाएगा ट्वेल्व इंटू में सेवन, तो ये कितना आ गया एटी फोर। तो टोटल वो 84 मतलब चौरासी तरीके से एक से डी जो है वो जा सकता है बी और सी से होकर। टोटल कितना आ जाएगा, चौरासी तरीके से वो जा सकता है। तो मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल में हमारे पास यही रिजल्ट होता है बच्चे कि जो भी नंबर ऑफ चॉइस होती है, जैसे पहला स्टेप करेंगे तो तीन चॉइस, दूसरे स्टेप पे जैसे गए तो नंबर ऑफ चॉइस आपके पास डिफरेंट हो गई, ठीक है, नंबर ऑफ चॉइस आपके पास डिफरेंट हो गई। तो उस केस में हमारा मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल लगता है। क्लियर है बातचीत? हाँ जी, इतनी बातचीत डन हो गई, एकदम डन हो गई। 84 आ गया आंसर, बहुत बढ़िया, 84 आंसर आ गया, बहुत ही बढ़िया। चलो मिल जाएगा बिल्कुल पीडीएफ। अब एक एग्जांपल और करते हैं बच्चे, जैसे ये एग्जांपल फटाफट सब बच्चे कमेंट करके बताएँगे इस क्वेश्चन का आंसर। हाँ जी, मैं आपको सारे टाइप के क्वेश्चन कराऊँगा मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल के, देखना कितने टाइप के क्वेश्चन बनते हैं यहाँ पे, इवन नंबर, ओड नंबर, बाकी हर टाइप का क्वेश्चन इसमें कवर हो जाएगा हमारा, टेंशन नोट। ठीक है भाई, पीएनसी हार्ड चैप्टर है, आज के बाद नहीं रहेगा बच्चे, आज के बाद नहीं रहेगा, ठीक है भाई, आज के बाद नहीं रहेगा। देखो ये कहता है ए सिटी हैव 12 गेट्स, एक सिटी है, ठीक है बच्चे, ये हमारी एक सिटी है जिसके 12 गेट है, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। एक सिटी है जिसके 12 गेट है।
ये कहता है how many way a person enter the city through one gate. तो किसी भी वन गेट से वो एंटर कर सकता है। अब देखो उसको एंटर करने के लिए कितनी चॉइस है, बारह चॉइस है। वो क्या कर रहा है, किसी भी गेट से एंटर कर सकता है। हो सकता है इस गेट से एंटर करे, हो सकता है इस गेट से एंटर करे, हो सकता है इस गेट से एंटर करे। टोटल बारह गेट है एंटर करने के लिए। तो एंटर करने के लिए हमारे पास कितनी चॉइस है, बारह चॉइस है। क्लियर है बातचीत। अब ये कहता है कि पहला काम है एंटर करना, अब come out through the different gate, मतलब अब दूसरा काम है बाहर आना, और वो भी दूसरे गेट से बाहर आना है। जिस गेट से एंटर किया है उस गेट से बाहर उसको नहीं आना है। तो यहाँ पे दो काम हो रहे हैं, एक काम हो रहा है एंटर करना और दूसरा काम हो रहा है बाहर आना। तो दोनों काम एक दूसरे पे डिपेंड कर गए ना, क्योंकि जिस गेट से एंटर करेगा उस गेट से बाहर वो नहीं आ सकता। तो मान लो इस गेट से, इस गेट से उसने एंटर किया, ठीक है, एंटर करने के लिए उसके पास बारह चॉइस है मल्टीप्लाई में। अब जो बाहर आएगा बच्चे, तो इस गेट से तो बाहर आ नहीं सकता, इस गेट के दरवाजे उसके लिए क्या है, बंद है भाई, उसके लिए क्या है, बंद है। तो बाहर आने के लिए उसके पास कितनी चॉइस बच गई, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। उसके पास कितनी चॉइस बन गई, ग्यारह चॉइस बन गई। तो मल्टीप्लाई में इलेवन कर दो तो कितना आ गया, one thirty two. D option is the right answer, D option is the right answer. हाँ जी बच्चे, D option is the right answer, बहुत बढ़िया। तो इस टाइप के क्वेश्चन में हमारे पास ये रिजल्ट लगता है मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल, कि एंटर करने के लिए बारह चॉइस थी, लेकिन बाहर निकलने के लिए उसके पास ग्यारह ही चॉइस थी, क्योंकि जिस गेट से उसने एंटर किया है उस गेट से वो बाहर नहीं आ सकता है। क्लियर है बातचीत, डन है मामला? हाँ जी बच्चे क्लियर है। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू बच्चे, बच्चे वो भी हो जाएगा, स्पैम मत कर यार, स्पैम मत कर, नफरत है मेरे को स्पैम से, स्पैम से नफरत है भाई, स्पैम मत कर, सुबह सुबह दिमाग मत खराब कर, ठीक है ना, सारे चैप्टर हो जाएँगे, टेंशन मत ले, ठीक है, वो भी हो जाएगा, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट है बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, how many way three digit number, तीन डिजिट का नंबर बनाना है, can be formed using the digit one two three seven nine without any repetition of digit, without any repetition of digit, कोई भी डिजिट आपकी रिपीट नहीं होनी चाहिए। तो बहुत ही सिंपल सी अप्रोच है। यहाँ पे देखिए नंबर क्या है, वन है, एक टू है, एक थ्री है और एक सेवन है और एक नंबर नाइन है बच्चे। क्लियर? कितने डिजिट का नंबर बनाना है, तीन डिजिट का नंबर बनाना है। आप सिंपल है, आप क्या करो, तीन बॉक्स बना लो, तीन बॉक्स बना लो, बना लिए। ये पहला बॉक्स है, ये सेकंड बॉक्स हो गया और ये हमारा थर्ड बॉक्स हो गया। ठीक है बच्चे, तीन डिजिट का नंबर बनाना है, तीन बॉक्स बना लिया। फर्स्ट नंबर ऑफ बॉक्स के लिए मेरे पास कितनी चॉइस है बच्चे? इस बॉक्स में मैं वन भी रख सकता हूं, टू भी रख सकता हूं, थ्री भी रख सकता हूं, सेवन भी रख सकता हूं, नाइन भी रख सकता हूं। तो इस बॉक्स के लिए मेरे पास टोटल कितनी चॉइस है? पांच चॉइस है। इन पांचों नंबर में से कोई भी नंबर मैं इसके अंदर इंसर्ट कर सकता हूं। तो फर्स्ट इसके साथ कितनी चॉइस है? फाइव चॉइस है। अब एक नंबर यहां पे यूज कर लिया मैंने, एक नंबर तो यूज कर लिया, रिपीटेशन मुझे अलाउ नहीं है, तो जो नंबर मैंने यहां यूज किया है इस बॉक्स में वो नंबर यहां यूज नहीं कर सकता सेकंड बॉक्स में। तो इसका मतलब अब इसके पास कितनी चॉइस रहेगी? मान लो कोई भी एक नंबर मान लो, जैसे थ्री मान लो कि मैंने यहां थ्री यूज कर लिया, तो दो ये और दो ये, अब इसके पास कितनी चॉइस रहेगी? फोर चॉइस रहेगी। सिमिलरली एक नंबर अब यहां पे यूज हो गया, तो मान लो सेवन यूज हो गया, तो अब आपके पास बचे कितने नंबर? तीन नंबर। तो इसके पास कितनी चॉइस होगी? थ्री चॉइस होगी। तो अब आप इनकी क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो। मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा अपने पास सिक्सटी। तो टोटल आप इन नंबर्स का यूज करके साठ नंबर बना सकते हैं। C option is the right answer. बहुत बढ़िया, C option is the right answer. Clear है बातचीत? डन है भाई? हाँ जी, सिंपल क्वेश्चन है एकदम। तो इस तरीके से इस टाइप का क्वेश्चन हम करते हैं। अभी देखो एक चीज और इसमें, नेक्स्ट एग्जांपल देखो। हाँ जी, इसमें रिपीटिशन हमें अलाउ नहीं था भाई, इसमें रिपीटिशन हमें अलाउ नहीं था, ठीक है। अब एक चीज मैं इसमें बताता हूं बच्चे, यहां से बहुत सारे बच्चों को यहां पे देखो आपका जीरो नहीं है, यूजिंग डिजिट में आपका जीरो नहीं है। जब जीरो ना हो तब तो सिंपल होता है, लेकिन जब जीरो आपको गिवन हो, मतलब जब जीरो आपको गिवन हो, जैसे अगर वो बोल देता है इसी क्वेश्चन में कि using digit zero one two three four, ठीक है बच्चे, इन डिजिट्स का यूज करके आप टोटल कितने number of three digit number बना सकते हैं। अब देखिए यहां पे उस केस में हमारे पास क्या होता बच्चे, जीरो अगर आपको गिवन हो तो उस केस में क्या होता, उस केस में अगर हमें पता है कि कोई भी नंबर जीरो से स्टार्ट नहीं हो सकता, तो यहां पे आपके पास जीरो उस बॉक्स में नहीं आ सकता है, क्योंकि कोई भी नंबर अगर आप जीरो से स्टार्ट करते हैं तो जैसे जीरो वन टू आपने लिख दिया जीरो वन टू, तो इसका मतलब ये टू ही डिजिट का नंबर माना जाता है, थ्री डिजिट का नंबर नहीं माना जाता। तो इस बॉक्स में जीरो आपका नहीं आ सकता, तो जीरो को छोड़ के बाकी यहां वन टू थ्री फोर ये चारों में से कोई भी नंबर आ सकता है, तो इस बॉक्स के लिए फोर चॉइस है। अब इन चारों में से कोई भी एक नंबर यहां आ जाएगा, मान लो टू आ गया, अब यहाँ जीरो आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है यहाँ जीरो। तो एक तीन चार, तीन नंबर ये बचे और एक नंबर ये जीरो बचा, तो इसके लिए भी चार ही चॉइस है। नेक्स्ट इसके लिए कितनी चॉइस बचेगी, थ्री चॉइस। तो अब आप इनकी क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, 48 आ जाएगा। तो उस केस में आपका आंसर आ जाएगा 48। बहुत बढ़िया, कितना आ जाएगा भाई, 48 आ जाएगा। बहुत ही बढ़िया, क्या बात है, लाजवाब। क्लियर है बातचीत, डन है। तो जब आपको जीरो गिवन हो तो उस केस में ये रिजल्ट ध्यान रखना है कि जीरो कभी भी फर्स्ट बॉक्स में यहाँ पे नहीं आ सकता, क्योंकि फर्स्ट बॉक्स में अगर आपने जीरो रख दिया तो उस केस में वो जो नंबर है वो थ्री डिजिट नंबर नहीं माना जाता है। क्लियर है बातचीत? हाँ जी, चलो नेक्स्ट एग्जाम। पहले फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे, शाबाश। पहले फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे सभी के सभी। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर सभी के सभी दे दो। ये कहता है कि how many three letter word can be formed using the letter A B C D E. In letters का यूज करना है, थ्री लेटर वर्ड आपको बनाना है कि टोटल आप थ्री लेटर वर्ड कितने बना सकते हैं। क्लियर बात? कितने लेटर आप टोटल इसके three digit, sorry three letter के बना सकते हैं। तो वही सिंपल है बच्चे, तीन लेटर का वर्ड बनाना है, तीन बॉक्स बनाओ। तो फर्स्ट बॉक्स के लिए आपके पास कितनी चॉइस है, फाइव चॉइस है। सेकंड के लिए कितनी चॉइस है, फोर। नेक्स्ट के लिए कितनी चॉइस है, थ्री, क्योंकि रिपीटेशन हमें अलाउ नहीं है। तो अगर मैं इनकी मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आ जाएगा मेरे पास, सिक्सटी आंसर आ जाएगा। तो फर्स्ट पार्ट का जो आंसर है वो सिक्सटी हो जाएगा, सी ऑप्शन। ये वो रिजल्ट है जब रिपीटेशन हमें अलाउ ना हो। लेकिन अब अगर हमें रिपीटेशन अलाउड है बच्चे, तो अगर वो बोले कि रिपीटेशन ऑफ द नंबर आपको क्या है, अलाउ है, तो रिपीटेशन अगर आपको अलाउ है तो इसका मतलब क्या होगा कि फर्स्ट बॉक्स के लिए भी फाइव चॉइस है, इन पांचों में से कोई भी नंबर आप यहाँ पे कोई भी लेटर यूज कर सकते हैं। सेकंड के लिए भी फाइव ही चॉइस है और थर्ड के लिए भी फाइव चॉइस है। तो उस केस में five into five into five हो जाएगा। B option is the right answer. उस केस में बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है बच्चे? क्लियर है? बहुत बढ़िया, एकदम धांसू, बहुत बढ़िया। उस केस में B option is the right answer, B option आपका राइट आंसर हो जाता है। बहुत ही बढ़िया, क्या बात है, दिल खुश कर दिया यार सुबह सुबह आप लोगों ने। हाँ जी, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर। हाँ जी बच्चे, अभी बताया मैंने आपको जीरो के केस में क्या कंसीडर करना होता है। फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर भी निकालिए, फटाफट इस बच्चे, सभी बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर भी निकालिए। हाँ जी, चार सौ लाइक का टारगेट सेट किया है पहले, तो सभी बच्चे लाइक कर देना जिसने लाइक नहीं किया है। लाइक करो फटाफट एंड शेयर कर दो, शाबाश।
सुबह सुबह का माहौल है यार, क्या बात कर रहे हो पांडे जी, सुपर क्लियर है, बहुत बढ़िया। क्या गुंडा बनेगा ये क्वेश्चन, क्या गुंडा बनेगा? देखो four digit number, four digit number बनाना है बच्चे, फोर डिजिट नंबर, तो फोर बॉक्स बना लो, सिंपल। हमें पता है कि इस बॉक्स में जीरो नहीं आ सकता, तो जीरो इस बॉक्स के लिए कोई भी चॉइस नहीं है। तो one two three four five, इन पांचों में से कोई भी नंबर आ सकता है, तो इस बॉक्स के लिए कितनी चॉइस है? फाइव चॉइस है। इस बॉक्स में तो जीरो आ सकता है भाई, तो इन पांचों में से कोई भी एक नंबर तो हमने यूज कर लिया, मान लो यहाँ पे यूज कर चुके हैं एक नंबर, तो अब बच्चे ये चार नंबर और एक ये जीरो, तो इसके लिए भी हमारे पास फाइव चॉइस है। अब दो नंबर यूज हो गए हैं, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, तो अब बचे कितने? चार चॉइस। नेक्स्ट बचे कितने? तीन चॉइस। तो कर दो मल्टीप्लाई, बस हो गया, आंसर आ गया। ठीक है बच्चे, कर दो मल्टीप्लाई, आंसर आ जाएगा। तो ये कितना हो गया हमारे पास, यहाँ पे मल्टीप्लाई करने पर कितना आ गया, ये तीन सौ आ गया, तो आंसर आ जाएगा C option is the right answer. तीन सौ आ गया भाई, C option is the right answer. बहुत बढ़िया, क्या बात है भाई, C option is the right answer, एकदम आसान है। क्लियर है बच्चे? डन है बच्चे? हाँ जी, क्वेश्चन डन है, शाबाश, कमेंट करके बता देंगे। क्वेश्चन डन है, बहुत ही आसान है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फाइव बच्चे, हाँ जी, क्वेश्चन नंबर फाइव, इसको हम कैसे करें? ये कहता है कि how many five digit, how many five digit odd number can be formed using the digit this without repeating the digit. Digit जो है उसका रिपीटेशन आपको अलाउ नहीं है। एक चीज मैं आपको बता देता हूं बच्चे कि जब भी आपको, जैसे इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में कहीं भी लिखा नहीं हुआ है कि रिपीटेशन अलाउ है या रिपीटेशन अलाउड नहीं है। जब आपका ये चीज मेंशन ना हो कि रिपीटेशन अलाउड है या रिपीटेशन अलाउड नहीं है, तो उस केस में आप रिपीटेशन नॉट अलाउड लेके चलेंगे। क्लियर है बातचीत? यहां पे क्वेश्चन में मेंशन नहीं है, इसलिए आप क्या लेके चलेंगे, रिपीटेशन नॉट अलाउड लेकर चलेंगे। क्लियर है बातचीत? ठीक है ना? तो ये चीज ध्यान रखना। अब देखिए, how many five digit odd number can be formed using the digit zero one two three four five. सबसे पहले मैं ना आप लोगों को यहां पे अलग-अलग करवाता हूं। देखो सबसे पहले तो हम बात करते हैं, क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा बच्चे। जैसे मैं बात कर लेता हूं कि थ्री डिजिट का थ्री डिजिट का ओड नंबर बनाना है। क्या नंबर बनाना है आपको? ओड नंबर बनाना है यूजिंग डिजिट वन टू थ्री फोर five. सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जब हमें जीरो ना गिवन हो। जीरो का केस अलग होता है। अगर आपको यूजिंग डिजिट, यूजिंग डिजिट में जीरो नहीं गिवन तो अलग केस होता है। तो मैं आपको यहाँ पे दोनों अलग अलग एग्जांपल करवाता हूं। तो जैसे आपको थ्री डिजिट नंबर बनाना है, वो भी ओड नंबर बनाना है, और इन डिजिट्स का यूज करके वन टू थ्री फोर फाइव का यूज करके। तो देखिए कितने डिजिट का नंबर बनाना है बच्चे, थ्री डिजिट का नंबर बनाना है। तो आप सिंपल तीन बॉक्स बना लीजिए, बना लिए तीन बॉक्स। अब देखिए कोई भी नंबर ओड नंबर कब होता है, जब उसका यूनिट डिजिट ओड हो। जैसे अगर आप लिखते हैं एक सौ पैंतालीस, तो ये नंबर ओड है क्योंकि इसका यूनिट डिजिट ओड है, है ना। तो कोई भी नंबर ओड कब होगा, जब उसका यूनिट डिजिट, ये वाला डिजिट, यूनिट डिजिट उसका ओड होगा। तो अब यूनिट डिजिट ओड कब होगा, जब इस पे या तो वन आए, या आपका ये थ्री आए, या आपका ये फाइव आए। तो इन तीनों में से कोई भी एक नंबर अगर यहां आ जाए तो उस केस में वो नंबर आपका ओड हो जाता है। तो इस बॉक्स के लिए कितनी चॉइस है मेरे पास, थ्री चॉइस है कि इन तीनों में से कोई भी एक नंबर यहां पे हमारे पास आएगा। तो मान लो कि थ्री मैंने यूज कर लिया, तो अब मेरे पास ब-, क्या बचा, वन बच गया, फाइव बच गया, और यहाँ पे एक टू बच गया, और यहाँ पे एक फोर बच गया। अब आप सीधा लिख सकते हैं इसके लिए फोर चॉइस है और इसके लिए थ्री चॉइस है। क्लियर बातचीत? हाँ जी, क्योंकि चार में से कोई भी एक नंबर यहां आ जाएगा, बचे हुए तीन में से कोई भी एक नंबर यहां आ जाएगा। अब आप इसकी मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, थर्टी सिक्स। तो टोटल छत्तीस नंबर मैं ओड नंबर बना सकता हूं। टोटल कितने नंबर बना सकता हूं, छत्तीस ओड नंबर बना सकता हूं। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर बातचीत? ये हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो ओड नंबर अगर आपको जीरो नहीं गिवन है तो उस केस में इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को करेंगे। I hope कि ये क्वेश्चन क्लियर हो गया अभी आपका। शाबाश, कमेंट करके बताइए। क्लियर है बातचीत? डन है, छत्तीस आंसर आ गया, बहुत बढ़िया। तो उस केस में हमारे पास छत्तीस आंसर आ जाएगा। अब बात करता हूं कि अगर आपको जीरो भी गिवन होता, मान लो आपको यहां पे जीरो गिवन होता, तो उस केस में क्या करते हैं? तो नंबर दिया हुआ है जैसे zero one two three four five और सिक्स ले लेता हूं। अब आपको जैसे थ्री डिजिट का नंबर बनाना हो या फोर डिजिट का नंबर बनाना हो, तो जैसे थ्री डिजिट का ओड नंबर बनाना है, इवन नंबर के केस में अलग बात करेंगे बच्चे, ओड की बात कर रहा हूं पहले मैं, फिर मैं आपको इवन नंबर बनाना बताऊंगा।
तो थ्री डिजिट का ओड नंबर बनाना है, तो यूनिट डिजिट आपकी यहाँ पे ओड नंबर होना चाहिए। इसके लिए एक चॉइस है, या तो वन आएगा या थ्री आएगा या फाइव आएगा, इन तीनों में से कोई भी एक नंबर आएगा। तो यहाँ पे कितनी चॉइस है, थ्री चॉइस है, ठीक है। तो पहले इवन और ओड के केस में पहले इसी बॉक्स को ही आना है, इसी नंबर बॉक्स पे आना है, यूनिट डिजिट वाले बॉक्स पे ही आना है, या अपने दिमाग में फिट कर लो। अगर आपको ओड नंबर बनाने हैं या इवन नंबर बनाने हैं तो सबसे पहला काम है कि जो आपका यूनिट वाला बॉक्स है, मतलब फर्स्ट डिजिट बॉक्स है, ये जो यूनिट डिजिट बॉक्स है, इसके लिए कितनी चॉइस है, सबसे पहले आपको वो लिखनी है। क्लियर है बात? तो वो हमने लिख दी कि इसके लिए मेरे पास थ्री चॉइस है, इसमें वन आ सकता है, थ्री आ सकता है, फाइव आ सकता है। अब आएगा तो तीनों में से कोई एक फर्स्ट टाइम, तो मान लो आपने वन यूज कर लिया तो यहां पे लिख लिया वन आपने। तो अब आपके पास क्या बचा, अब आपके पास जीरो बच गया, टू बच गया और आपके पास बच गया थ्री, फोर और बच गया फाइव। क्लियर? अब यहां पे आ जाओ, आगे ही आ गए। अब इस बॉक्स में जीरो नहीं आ सकता, इस बॉक्स में आपका जीरो नहीं आ सकता, तो ये जीरो इस बॉक्स में नहीं आ सकता, तो इसका मतलब बाकी क्या बचे, टू, थ्री, फोर, फाइव। तो ये चार चॉइस इसके लिए बच गई, तो इसके लिए कितनी चॉइस है, फोर चॉइस है, क्योंकि इसमें जीरो नहीं आ सकता, बाकी बचे हुए चारों में से कोई भी नंबर आ सकता है। अब इन चारों में से कोई भी एक नंबर यूज होगा, मान लो फोर यूज हो गया, अब बचे क्या, फाइव बच गया, थ्री बच गया, टू बच गया और जीरो बच गया। अब इसमें तो जीरो आ सकता है, इसके लिए भी कितनी चॉइस बच गई, फोर चॉइस। अब आप इनकी क्या कर दो, मल्टीप्लाई करो। अब आप इनकी क्या कर दो, मल्टीप्लाई करो, तो कितना आ गया, फोर्टी एट आंसर आ गया। तो आप टोटल अड़तालीस नंबर इसके बना सकते हैं, फोर्टी एट आपका आंसर है भाई। सिक्स रह गया, अच्छा हाँ भाई सिक्स रह गया ना, ये रहा सिक्स भी तो था, हाँ जी सिक्स भी तो था। तो उसके लिए आपके पास हो जाएगी यहाँ पे पांच चॉइस हो जाएगी बच्चे, यहाँ पे भी पांच और यहाँ पे भी पांच, तो उस केस में पिचहत्तर आंसर आएगा, पिचहत्तर आंसर आएगा। सिक्स रह गया, पिचहत्तर आंसर आएगा। हाँ जी सिक्स जो है वो क्वारंटाइन हो गया, सिक्स क्वारंटाइन हो गया भाई, कोरोना हो गई थी, इसको बाहर ही रख दिया। हाँ जी हाँ जी, seventy five is the right answer बच्चे, उस केस में सेवेंटी फाइव आपका राइट आंसर है, बहुत बढ़िया। हाँ जी ओपी है मामला, ओपी है मामला। अब देखो इस क्वेश्चन पे, हाँ जी अब इस क्वेश्चन का आंसर मुझे बताइए आप। सर जी कॉम्बिनेशन के सम्स करवा दो, रोहन शर्मा इंतजार।
इंतजार कीजिए। अब बीच में तेरे लिए मैं स्पेशल कॉम्बिनेशन तो करवा नहीं सकता, वन बाय वन करके चलेंगे भाई, लगातार कंटिन्यू, है ना। हाँ जी बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर फटाफट स्क्रीन पे आ चुका है क्वेश्चन, फटाफट बच्चे कमेंट कर देंगे शाबाश। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, क्या आएगा भाई इस क्वेश्चन का answer? B option, B option, option B. देखिएगा बच्चे, फाइव डिजिट ओड नंबर बनाना है, कितने डिजिट का? फाइव डिजिट का। ये बन गई फाइव बॉक्स। ओड नंबर बनाना है, इसका मतलब इस बॉक्स के लिए कितनी चॉइस है, या तो वन आएगा या थ्री आएगा या फाइव आएगा, तो इसके लिए थ्री चॉइस है। नेक्स्ट, इस बॉक्स के लिए कितनी चॉइस है, इसमें जीरो नहीं आ सकता, एक नंबर यहाँ पे ऑलरेडी यूज कर चुके हैं, मान लो वन यूज कर चुके हैं, तो एक जीरो नहीं आ सकता, तो एक दो तीन चार, ये चार चॉइस है इस बॉक्स के लिए, क्योंकि इन चारों में से कोई भी नंबर आ सकता है। अब यहाँ पे जीरो आ सकता है तो इसके लिए भी फोर ही चॉइस रहेगी, क्योंकि एक नंबर यहाँ यूज हो चुका है, मान लो टू यूज हो चुका है, तो बचे चार नंबर, बचे चार में से कोई भी एक नंबर यहाँ पे आएगा। नेक्स्ट थ्री चॉइस और नेक्स्ट के लिए आपके पास बचेगी टू चॉइस। अब क्या कर दो, इनकी मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लाई करने पर आपके पास आंसर आएगा दो सौ अट्ठासी। Option B is the right answer, B option is the right answer. बहुत बढ़िया। तो फोर इंटू में फोर इंटू में थ्री इंटू में टू इंटू में थ्री आपके पास राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है बातचीत? इतना मामला ओपी है, इतनी बातचीत डन है बच्चे, शाबाश कमेंट करके बताओ। ठीक है बच्चे, क्लियर है? बहुत बढ़िया। अब बात करते हैं बच्चे इवन नंबर की, क्योंकि इवन नंबर का केस थोड़ा सा डिफरेंट होता है। इवन नंबर का केस थोड़ा सा डिफरेंट होता है, लेकिन हाँ जब आपको जीरो गिवन हो तब डिफरेंट होता है, अगर जीरो गिवन नहीं है तब आपका सेम ही होता है ओड नंबर की तरह। ठीक है, तो इवन नंबर बनाने हैं उसकी हम बात कर लेते हैं। जैसे आपको थ्री डिजिट इवन नंबर बनाने हैं, कितने नंबर बनाने हैं बच्चे? इवन नंबर बनाने हैं। यूजिंग डिजिट, यूजिंग डिजिट मैंने बोल दिया one two three four five, इन पांच डिजिट का यूज करके आपको total number of three digit even number बनाने हैं कि टोटल आपके इवन नंबर कितने बनेंगे। तो यहां पे थ्री, तीन डिजिट का नंबर बनाना है बच्चे, तो तीन बॉक्स है हमारे पास, तीन बॉक्स है, तीन डिजिट का नंबर बनाना है। कोई भी नंबर इवन नंबर कब होता है? जब आप उसका यूनिट डिजिट इवन हो, जब आप उसका यूनिट डिजिट इवन होगा तभी वो नंबर क्या होगा हमारा, इवन होगा। अब यूनिट डिजिट इवन होगा तो इसका मतलब या तो इसमें टू आएगा या इसमें फोर आएगा। तो इसके लिए कितनी चॉइस है? दो चॉइस है। इसके लिए कितनी चॉइस है? टू चॉइस है, ठीक है। या तो टू आएगा या हमारा फोर आएगा। अब टू और फोर में से कोई भी एक नंबर आएगा, मान लो फोर यहां यूज कर लिया तो फोर यूज कर चुके हैं। अब आपके पास वन बचा, टू बचा, थ्री बचा, फोर बचा। तो इस बॉक्स के लिए कितनी चॉइस है? फोर चॉइस है। और इस बॉक्स के लिए कितनी चॉइस है? थ्री चॉइस है। तो आप इसकी मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा? ट्वेंटी फोर आपका आंसर आ जाएगा। कितना आंसर आ जाएगा? ट्वेंटी फोर आपका इसका आंसर आ जाएगा। तो फोर इंटू में थ्री इंटू में टू कितना आ गया? ट्वेंटी फोर आपका इसका आंसर आ गया। बहुत बढ़िया। तो four into three into two आपका आंसर हो गया। ये वो रिजल्ट है बच्चे जिसमें आपको देख लो यूजिंग डिजिट में जीरो इंक्लूड नहीं है, ठीक है ना। यूजिंग डिजिट में जीरो आपका इंक्लूड नहीं है तो उस केस में सिंपल होता है रिजल्ट। अब बात करते हैं कि अगर यूजिंग डिजिट में आपका जीरो इंक्लूड हो तो उस केस में हम क्या करेंगे, ठीक है। तो यूजिंग डिजिट में अगर जीरो आपको इंक्लूड हो तो उस केस में हम क्या करते हैं, जरा देखिए। जैसे थ्री डिजिट नंबर बनाना है बच्चे, ठीक है ना, तीन डिजिट्स का नंबर बनाना है, यूजिंग है zero one two three four और फाइव। अब जीरो के केस में, जीरो के केस में आप दो अलग-अलग रिजल्ट बना लीजिए बच्चे। जीरो के केस में आप दो अलग-अलग रिजल्ट बना लीजिए, मतलब दो केस बना लीजिए। केस नंबर फर्स्ट ये बना लेना आप, केस नंबर फर्स्ट ये बनाना है कि आपको तीन डिजिट नंबर बनाना है, तीन डिजिट का नंबर बनाना है। तो देखो कोई भी number even number, even number बनाना है आपको, तो जिस नंबर का यूनिट डिजिट जीरो हो वो नंबर भी क्या होता है हमारा इवन होता है। तो आपको यहाँ पे दो केस बनाने पड़ेंगे। अब पहला केस ये है कि आप यहाँ पे जीरो को फिक्स कर दो। पहला केस ये है कि आप जीरो को फिक्स कर दो, यहाँ पे आपका जीरो ही आएगा, जीरो के अलावा कोई और नंबर नहीं आएगा। तो जीरो को अगर हम फिक्स कर दें तो इसके लिए एक ही चॉइस है, वो है जीरो, ठीक है। तो जीरो हमारा तो गया, फिक्स हो गया। अब बच्चे ये पांच नंबर, तो इसमें से कोई भी पांच में से कोई भी एक नंबर आएगा और इसके लिए कितनी चॉइस, फोर चॉइस। तो आप मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा, ट्वेंटी। तो पहले केस में ट्वेंटी आ गया। मतलब ये कि अगर आप जीरो को रखते हैं यूनिट डिजिट पे, जीरो को आप यूनिट डिजिट पे अगर रखते हैं तो जीरो को यूनिट डिजिट पे रखने के बाद आपके पास तीन डिजिट के बीस ही इवन नंबर बनेंगे। अगर आप यूनिट डिजिट पे जीरो को फिक्स कर देते हैं तो आपके पास क्या बनेंगे, इवन नंबर। कितने बनेंगे, बीस इवन नंबर बनेंगे। कितने डिजिट के बच्चे, तीन डिजिट के बीस इवन नंबर बन गए। पहला केस ये हो गया। दूसरा केस बच्चे, केस नंबर टू।
दूसरा केस ये है कि अब आपके पास यूनिट डिजिट पे जीरो को छोड़ दो, अब अब या तो टू आएगा या फोर आएगा यूनिट डिजिट पे। अब इन दोनों में से कोई भी एक नंबर आएगा। तो अब हमारे पास टू और फोर का केस बना लेते हैं। तो इस बॉक्स के लिए कितनी चॉइस है? दो चॉइस है, या तो टू आएगा या हमारा फोर आएगा। अब इस बॉक्स में आपका जीरो आ नहीं सकता, तो एक दो तीन चार चॉइस बचेगी बच्चे, क्योंकि दोनों में से कोई भी एक नंबर आना है। तो एक टू वन बच जाएगा, एक टू, एक थ्री, एक फोर, ये सॉरी फाइव बच जाएगा। तो इसके लिए कितनी चॉइस है? फोर चॉइस है। सिमिलरली इसमें तो जीरो आ सकता है, इसलिए कित-, कितनी चॉइस है? फोर चॉइस है। आप इनकी क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, कितना आ जाएगा? थर्टी टू आ जाएगा। तो अब दोनों केस को ऐड कर दो, फिफ्टी टू आपके पास टोटल आंसर है भाई। बहुत बढ़िया, थर्टी टू आ गया और उसका आंसर कितना आया हमारे पास? ट्वेंटी। तो दोनों को ऐड कर देंगे, कितना आ जाएगा? फिफ्टी टू आपका पास आंसर आ जाएगा। क्लियर है बातचीत? दोनों को हम क्या ऐड कर देंगे, बत्तीस ये नंबर बनेंगे, बीस ये नंबर बनेंगे, टोटल बावन नंबर हमारे पास बनेंगे थ्री डिजिट के इवन। क्लियर है? बहुत बढ़िया। हाँ जी, क्लियर है बातचीत? रिपीट कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखो बच्चे, नंबर है zero one two three four और फाइव, तीन डिजिट का नंबर बनाना है तो केस फर्स्ट बना लीजिए, जिसमें आप जितने भी डिजिट का नंबर बनाना हो इवन नंबर। पहला केस है कि जीरो को फिक्स कर दिया यूनिट डिजिट पे, तो जीरो को फिक्स कर दिया तो इस बॉक्स के लिए एक ही चॉइस है, जीरो तो गया, अब बचे ये पांच, तो इन इस इसमें यहां पे इन पांचों में से कोई भी एक नंबर इंसर्ट कर देंगे, कोई भी एक ही यूज करेंगे ना, मान लो टू यूज कर लिया, फिर बचे चार, तो चार बचे हुए चार में से कोई भी एक नंबर यहां रख देंगे, मल्टीप्लाई करोगे बीस आ गया। दूसरा केस ये ले लेते हैं, सेकंड केस कि यहाँ पे जो यूनिट डिजिट है यहाँ पे, इसमें या तो टू आएगा या फोर आएगा, तो इसके लिए दो ही चॉइस है, या तो टू आएगा या फोर आएगा, क्योंकि तब भी इवन नंबर बनेगा। तो हमारे पास नंबर क्या है, हमारे पास है zero one two three four और फाइव। अब या तो टू आएगा या फोर आएगा यूनिट डिजिट पे, टू और फोर में से कोई भी एक नंबर यहां आएगा ना, तो मान लो टू यहां मैंने रख लिया, तो अब बचा आपके पास जीरो बच गया, वन बच गया, थ्री बच गया, फोर बच गया, फाइव बच गया, तो ये पांच नंबर बच गए। लेकिन यहां जीरो नहीं आ सकता फर्स्ट इस बॉक्स में, तो जीरो छोड़, जीरो को छोड़ के बाकी कितने नंबर बच गए, चार नंबर बच गए।
इन बचे हुए चार में से कोई भी एक नंबर यूज करेंगे, मान लो फाइव यूज कर लिया तो वन थ्री फोर बचा, तीन नंबर ये बचे, एक जीरो बचा, तो इसके अंदर तो जीरो आ सकता है, तो इसके लिए भी फोर चॉइस है। तो आप इनकी मल्टीप्लाई कर दो, सोलह दूनी बत्तीस हो गया, कितना आ गया बत्तीस। अब दोनों को आप ऐड कर दो, बीस और बत्तीस, बावन आपका आंसर आ गया। क्लियर है बातचीत? डन है बच्चे? हाँ जी, पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है ओमकार जी, क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। शाबाश बच्चे, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए फटाफट, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए फटाफट सभी बच्चे। ओपी है मामला, बहुत बढ़िया, ओपी चाहिए अपने को तो। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बच्चे, ये कहता है a train five seats are vacant, then how many way this can three passenger sit. तीन पैसेंजर कितने तरीके से बैठ सकते हैं? तो वही सिंपल है, पांच सीट है तो पहला जो पैसेंजर है उसके पास फाइव चॉइस है, दूसरे पैसेंजर के लिए चार चॉइस बचेगी, तीसरे पैसेंजर के लिए तीन चॉइस बचेगी। क्लियर है? तो मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ जाएगा सिक्सटी, हमारा आंसर आ जाएगा C option is the right answer. तो ये ऐसे तो है नहीं कि वो दूसरा उसकी गोदियों में बैठेगा, यही बात है कि आपके सामने जस्ट इमेजिन कि आप तीन दोस्त हैं, आपके सामने पांच सीटें हैं, तो पहला दोस्त है वो उन पांचों में से किसी भी सीट पे बैठ सकता है, तो पहले दोस्त के लिए पांच चॉइस है कि वो किसी भी चा-, पांचों में से किसी भी सीट पे जाके बैठ जाए। अब दूसरा दोस्त है, एक दोस्त तो पहले ही बैठ गया, अब चार सीटें खाली बची, दूसरा बची हुई चार में से किसी भी सीट पे जाके बैठ सकता है, और तीसरा बची हुई तीन में से किसी भी सीट पे जाके बैठ सकता है। तो आपके पास five into four into three is equal to sixty आपका आंसर आ जाएगा। एकदम इजी क्वेश्चन है। ठीक है बच्चे, नेक्स्ट बढ़ते हैं। Next question, how many numbers of five digit numbers can be formed from the number two zero four three eight when repetition of digit is not allowed. तो देखिए फाइव डिजिट नंबर बनाना है बच्चे, सिंपल है क्वेश्चन, फाइव डिजिट नंबर बनाना है तो फाइव बॉक्स बना लेते हैं हम, ठीक है। और ये कहता है कि two zero four three eight इन नंबर्स का यूज करके ही आपको बनाना है, तो इस बॉक्स में आपका जीरो नहीं आ सकता, तो इसका मतलब टू फोर थ्री एट इन चारों में से कोई भी एक नंबर आएगा, तो इसके लिए फोर चॉइस। ठीक है बच्चे, इसके लिए फोर चॉइस है। नेक्स्ट इस बॉक्स के अंदर हमारा जीरो आ सकता है, लेकिन एक नंबर इन चारों में से हम यूज कर चुके हैं, तो अब बची कितनी चॉइस? नेक्स्ट इसके लिए भी फोर, इसके लिए थ्री, इसके लिए टू, इसके लिए वन। तो आप इनकी मल्टीप्लाई कर दो, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है बच्चे, तो यहाँ पे आपके पास रिजल्ट आ जाएगा कितना? छियानवे। D option is the right answer, D option is the right answer. बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ जी बच्चे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बच्चे? शाबाश, फटाफट बताएंगे सभी बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर। बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर फटाफट बता दीजिए। How many numbers can be made with the help of the digit this which are greater than 3000? Repetition of is not allowed. Repetition is not allowed. क्या आंसर आएगा बच्चे? ए ऑप्शन। कौन सी दुनिया में हो? इतना आसान होता तो क्यों देता? क्या इसमें लिखा हुआ है कि कितने डिजिट का नंबर बनाना है? तो 3000 से बड़ा नंबर बनाना है इन डिजिट्स का यूज करके, इन डिजिट्स का यूज करके। तो 3000 से बड़ा नंबर बनाना है, तो ये 4 डिजिट नंबर है। तो अगर मैं 5 डिजिट नंबर बनाऊंगा, क्योंकि जो कि बना सकता हूं इन डिजिट्स का यूज करके, टोटल कितनी डिजिट गिवन है? 1 2 3 4 5 6, टोटल हमें 6 डिजिट गिवन है। तो हमारे पास यहाँ पे 4 अलग-अलग केस बनेंगे। एक तो जैसे 3000 मैंने लिख दिया, यहाँ पे 3025 बना लिया, जैसे मैंने बना लिया एक नंबर बना लिया 3025, जो कि 3000 से बड़ा है और 4 डिजिट का नंबर है, जो कि 3000 से बड़ा है। दूसरा एक नंबर ये भी हो सकता है कि मैं नंबर बना लूं तीस हजार एक सौ पच्चीस। तो ये पांच डिजिट का नंबर है जो तीन हजार से बड़ा है, जो कि बना है। मैं इन डिजिट्स का यूज करके बना सकता हूं। इसने ये बोला है कि तीन हजार से बड़ा नंबर बनाना है, तो वो फोर डिजिट नंबर भी हो सकता है, वो फाइव डिजिट नंबर भी हो सकता है, वो सिक्स डिजिट नंबर भी हो सकता है। सेवन डिजिट नंबर नहीं ले सकते क्योंकि हमारे पास टोटल छह ही डिजिट गिवन है। तो इन छह डिजिट का यूज करके मैं सिक्स डिजिट नंबर भी बना सकता हूं बच्चे। तो सिक्स डिजिट नंबर भी हम बना सकते हैं। क्लियर है बातचीत? अब आपके पास टोटल है कि आप टोटल सिक्स डिजिट नंबर बना लीजिए, टोटल फाइव डिजिट नंबर बना लीजिए और टोटल फोर डिजिट नंबर बना लीजिए जो आपके थ्री थाउजेंड से बड़े हों। तो सबसे पहली चीज हम बात करते हैं, फोर डिजिट नंबर बना लेते हैं। कितने नंबर बना लेते हैं? फोर डिजिट नंबर बना लेते हैं जो तीन हजार से आपके बड़े होने चाहिए। अब देखो तीन हजार से बड़ा अगर कोई नंबर होगा तो वो तीन हजार से स्टार्ट होगा, मतलब जिसका ये जो यहाँ पे जो है नंबर, या तो यहाँ पे थ्री आएगा, या यहाँ पे फोर आएगा, या फाइव आएगा, या सिक्स आएगा। अब यहाँ पे वन तो आ नहीं सकता क्योंकि अगर मैंने यहाँ वन रख दिया तो जैसे यहाँ पे जैसे मैंने एक हजार पच्चीस बना लिया तो एक हजार पच्चीस तीन हजार से तो छोटा होता है। इसका मतलब क्या होगा कि यहाँ पे जो नंबर है यहाँ पे इस थ्री से तो बड़ा नंबर या थ्री ही आ सकता है। तो यहाँ पे जो स्टार्टिंग वाला है, मतलब ये जो नंबर है, ये जो बॉक्स है, इसमें या तो थ्री आएगा या फोर आएगा या फाइव आएगा। तो इसके लिए मेरे पास तीन चॉइस है। सेकंड में आप कोई भी नंबर यूज कर सकते हैं क्योंकि सेकंड के अंदर हमारे पास मान लो इन तीनों में से कोई भी एक नंबर यहां यूज करेंगे, मान लो फाइव यूज कर लिए, तो नेक्स्ट बचे कितने, पांच नंबर। तो इन पांचों में से कोई भी नंबर आप यहां पे यूज कर सकते हैं। सिमिलरली नेक्स्ट फोर बचे और सिमिलरली नेक्स्ट आपके पास थ्री बचे, तो आप इनकी मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है भाई, तो ये आ जाएगा अपने पास कितना, सात सौ बीस आ जाएगा भाई। कितना नंबर बनेगा ये? अरे यार फोर डिजिट बना रहा हूं, क्या कर रहा हूं मैं अभी, थ्री डिजिट नंबर बनाना है यार। अच्छा अरे यार फोर डिजिट ने बनाना था। सी ऑप्शन, बिल्कुल सी ऑप्शन आएगा बच्चे, सी आएगा, सी ही आएगा आंसर, सी ही आएगा। कितना आ गया आंसर? एक सौ अस्सी आया था उसका, एक सौ अस्सी आएगा फोर डिजिट के केस में, मैंने साफ फोर कर दिया। तो इसके लिए कितनी चॉइस थी? थ्री चॉइस, इसके लिए फाइव चॉइस, इसके लिए फोर चॉइस और नेक्स्ट इसके लिए थ्री चॉइस। यही था बच्चे, यही था हमारे पास। नेक्स्ट इसके लिए थ्री चॉइस थी, ठीक है, तीनों में से एक गया, फिर next five choice, next four choice, next अपने पास थ्री चॉइस। तो आप इनकी मल्टीप्लाई करो, कितना आएगा? एक सौ अस्सी आएगा। तो टोटल हम फोर डिजिट नंबर कितने बना सकते हैं बच्चे, कि फोर डिजिट नंबर आप टोटल कितने बना सकते हो? टोटल एक सौ अस्सी बना सकते हो। अब आप बनाओ फाइव डिजिट नंबर, अब फाइव डिजिट नंबर के लिए कोई कंडीशन नहीं है, तो फाइव डिजिट नंबर आप बना लो कि टोटल फाइव डिजिट नंबर कितने बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जीरो नहीं आ सकता, जीरो को छोड़ के बाकी इन पांचों में से कोई भी नंबर आ सकता है, तो इसके लिए फाइव चॉइस है। अब इन पांचों में से कोई भी एक नंबर हम इंसर्ट कर लेंगे, मान लो फाइव, तो ये चार नंबर बचे, एक ये जीरो बचा, तो इसके लिए फाइव चॉइस है। सिमिलरली इसके लिए फोर, इसके लिए थ्री, इसके लिए टू। क्लियर है बातचीत, है ना? तो ये आएगा फाइव डिजिट नंबर के केस में ये आंसर, तो मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा, ये छह सौ आ जाएगा। जब आप सिक्स डिजिट नंबर बनाओगे तो सिक्स डिजिट नंबर के केस में भी सेम ही रिजल्ट आना है बच्चे। तो अब आपके पास छह बॉक्स हैं, ठीक है, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच छह। तो इसके लिए आपके पास फाइव चॉइस, इसके लिए भी फाइव, इसके लिए फोर, इसके लिए थ्री, इसके लिए टू और इसके लिए वन। तो इस केस में भी आपका छह सौ आंसर आएगा। इन तीनों को आप क्या कर दो, ऐड कर दो, तेरह सौ अस्सी। C option is the right answer, C option is the right answer, C option आपका जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को करेंगे बच्चे, क्योंकि फोर डिजिट नंबर बनाएंगे वो भी थ्री थाउजेंड से बड़ा होगा, फाइव डिजिट नंबर बनाएंगे वो भी थ्री थाउजेंड से बड़ा, और एक तो सिक्स डिजिट नंबर बनाएंगे वो भी थ्री थाउजेंड से बड़ा, क्योंकि टोटल हमें छह डिजिट गिवन है, तो मैं सिक्स थाउजेंड मतलब सॉरी छह डिजिट का नंबर भी जो बना सकता हूं। ठीक है बच्चे, क्लियर है बातचीत? इतना मामला ओपी हो गया, हाँ जी डन है, बहुत बढ़िया, ओपी मामला हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है बच्चे परमुटेशन। अब हमारा स्टार्ट होता है परमुटेशन का, अभी तक तो हमारा मल्टीप्लिकेशन प्रिंसिपल ही चल रहा था। नेक्स्ट हम बात करते हैं परमुटेशन की। देखिए बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर परमुटेशन और कॉम्बिनेशन में डिफरेंस क्या है। देखिए परमुटेशन का मतलब होता है बच्चे अरेंजमेंट करना, और कॉम्बिनेशन का मतलब होता है सिलेक्शन करना। ठीक है, दोनों में है, जहां अरेंजमेंट की बात आती है वहां हमारा परमुटेशन लगता है। देखिए अगर जैसे मान लो एक है वन और एक है टू, ठीक है ना, वन और टू दो नंबर है, इनको अरेंज करके मैं एक तो नंबर बना सकता हूं वन टू और एक बना सकता हूं टू वन। तो है तो वही सेम नंबर है, तो वन और टू ही दो डिजिट, लेकिन इनको आगे पीछे इसकी अलग अलग पोजीशन को इंटरचेंज करके, मैं इनकी पोजीशन को आपस में इंटरचेंज करके अलग अलग आउटपुट बना सकता हूं, मैं ये कह सकता हूं अलग अलग अरेंजमेंट बना सकता हूं। तो परमुटेशन में होता है आप टोटल कितने तरीके से जो भी रिजल्ट, जो भी आपको ऑब्जेक्ट गिवन है उनको आप टोटल कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, टोटल कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं। तो परमुटेशन का मतलब होता है बेसिकली क्या आपका अरेंजमेंट।
बेसिकली आपका क्या अरेंजमेंट। तो आप टोटल कितने तरीके से उसको जो है उनकी पोजीशंस को आप टोटल कितने तरीके से आपस में इंटरचेंज करके टोटल कितनी अरेंजमेंट बना सकते हैं, टोटल कितनी परमुटेशन बना सकते हैं। क्लियर है? तो परमुटेशन, जहां अरेंजमेंट की बात हो, जहां अरेंजमेंट की बात हो वहां आपका परमुटेशन यूज होता है। क्लियर है बात? हाँ जी, क्लियर है? क्लियर है बातचीत? चल अब मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताऊंगा बच्चे, एग्जाम्पल के थ्रू देखिएगा। जैसे यहां पे सबसे पहली चीज आपके आती है, सबसे पहला जो इसके अंदर आता है, सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहला पॉइंट है कि नंबर ऑफ परमुटेशन अगर आपको निकालनी है, एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट हो, taken all at a time, सारे के सारे ऑब्जेक्ट आपको क्या करने हो, यूज करने हो। तो अगर आपके पास एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट है और सारे के सारे ऑब्जेक्ट आपको एक ही टाइम पे यूज करने हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल जैसे ये एग्जांपल देखो, ये कहता है कि how many word can be made by using the letter of the word combine, ठीक है, ऑल एट ए टाइम। देखो यहां पे ये कहता है कि इस वर्ड के लेटर्स को यूज करना है और सभी लेटर्स को यूज करना है। ऐसा नहीं है कि इनमें से सिर्फ चार ही लेटर को यूज करना है या दो ही लेटर को यूज करना है, ऐसा नहीं है। इसने बोला है कि how many word can be made by using the letter of the word combine all at a time, सभी लेटर्स का यूज करके मैं टोटल कितने वर्ड्स बना सकता हूं। अगर आप देखो तो यहाँ सभी के सभी लेटर आपके क्या है, डिफरेंट हैं, तो सभी के सभी डिफरेंट लेटर हैं, तो एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट हैं आपके पास, और एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट को में से एन के एन ऑब्जेक्ट्स को आपको यूज करना है। तो फॉर्मूला आपके पास होता है, क्या होता है बच्चे, फॉर्मूला आपके पास होता है एन फैक्टोरियल। तो अगर आपके पास नंबर ऑफ परमुटेशन पूछे, एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट हो और एन के एन ऑब्जेक्ट आपको यूज करने हो, तो आंसर होता है एन फैक्टोरियल। तो ये टोटल नंबर ऑफ अरेंजमेंट आपके पास आ जाती है। तो यहां है एक दो तीन चार पांच छह सात, तो सेवन लेटर है हमारे पास, सेवन के सेवन डिफरेंट लेटर है। तो टोटल कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, सेवन फैक्टोरियल तरीके से इसको हम अरेंज कर सकते हैं। क्लियर है बातचीत? डन है। तो आंसर कितना आ जाएगा, सेवन फैक्टोरियल आपका आंसर आ जाएगा। हाँ जी बच्चे, क्लियर है बात? मामला ओपी है, डन है बातचीत। तो seven factorial is the right answer, seven factorial is the right answer, B option. Seven factorial की वैल्यू हमारे पास पांच हजार चालीस हो गई।
सेवन फैक्टोरियल की वैल्यू पाँच हजार चालीस ही होती है, कितनी होती है? फाइव फैक्टोरियल एक सौ बीस हो गया, सिक्स फैक्टोरियल सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे बारह छह के बहत्तर, सात सौ बीस हो गया, है ना। और सेवन फैक्टोरियल में उसको सेवन से मल्टीप्लाई करके देख लो। क्लियर है बातचीत? डन है, बहुत बढ़िया, एकदम डन है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जांपल पे। नेक्स्ट एग्जांपल आप लोगों की स्क्रीन पे है बच्चे, देखिए ये कहता है कि how many word, how many word can be formed using the letter of the word equation taken all at a time. सारे के सारे एक ही टाइम पे यूज करने हैं। तो देखिए सारे के सारे डिफरेंट है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो आठ लेटर है, आठ के आठ आपके डिफरेंट है और आठ के आठ ही आपको यूज करने हैं, तो टोटल हो जाएगा एट फैक्टोरियल। तो option A is the right answer. तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्लियर है बात? Option A. अब दूसरा क्वेश्चन ये है कि how many of these begin with E and end with N. तो ये कहता है कि टोटल कितने ऐसे वर्ड होंगे जो ई से स्टार्ट होंगे और एन पे खत्म हो जाएंगे। तो ई से स्टार्ट होने हैं, तो देखिएगा ई से स्टार्ट होने हैं और एन पे खत्म हो जाने हैं। तो ई और एन की पोजीशन इसने फिक्स कर दी बच्चे, ई और एन की पोजीशन इसने फिक्स कर दी। तो ई और एन की पोजीशन अगर फिक्स कर दी तो इनका तो हम अरेंज ही नहीं कर सकते। तो ई और एन तो फिक्स है बच्चे, तो इसका मतलब इन बीच वाले नंबर को ही आप अरेंज कर सकते हैं, बीच वाले नंबर की ही आप अलग-अलग पोजीशन बना सकते हैं। तो बीच में कितने नंबर है? एक दो तीन चार पांच छह। तो बीच में कितने नंबर है? छह नंबर है, छह लेटर है। तो इसका मतलब छह लेटर को आप अरेंज कर सकते हैं सिक्स फैक्टोरियल तरीके से। तो इसका आंसर हो जाएगा D option is the right answer. Clear है? क्योंकि ई और एन उसने फिक्स कर दिए, इनको आप नहीं हिला सकते। उसने कह दिया कि नंबर मतलब वर्ड जो है वो ई से स्टार्ट होना चाहिए और एन पे आपका खत्म हो जाना चाहिए। तो ई और एन की पोजीशन आपकी फिक्स कर दी, तो उसको तो आप आगे पीछे अरेंज कर ही नहीं सकते। लेकिन बीच वाले छह नंबर को आप, मतलब बीच वाले छह लेटर को आप किसी भी तरीके से अरेंज कर सकते हैं। तो आ जाएगा आंसर सिक्स फैक्टोरियल। क्लियर है बातचीत? डन है। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट तीन थर्ड नंबर क्वेश्चन की कि how many these and and begin with consonant. हाँ जी, अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए बच्चे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा अब बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा अब बताइए भाई। देखिएगा बच्चे, हमें दे रखा है इक्वेशन, ये दे रखा है, ठीक है। हमें बोला है कि कितने ऐसे हैं जो खत्म और स्टार्ट दोनों कॉन्सोनेंट से होने चाहिए, स्टार्टिंग भी कॉन्सोनेंट से हो, खत्म भी कॉन्सोनेंट से हो। तो हमारे पास टोटल कितने, आठ। तो हमारे पास टोटल एट पोजीशन है, one two three four five six seven eight. ठीक है बच्चे, यहां पे और यहां पे कॉन्सोनेंट आना चाहिए। कॉन्सोनेंट कितने हैं, एक दो तीन, तीन कॉन्सोनेंट है बच्चे। तो यहां पे क्यू, टी और एन, इन तीनों में से कोई भी एक नंबर यहां पे आएगा, मतलब कोई भी एक लेटर यहां आएगा। तो इसके लिए हमारे पास कितनी चॉइस है, थ्री चॉइस है कि इन तीनों में से कोई भी एक यहां पे हम रख सकते हैं। तो इसके लिए थ्री चॉइस है। मान लो कोई भी एक, इन तीनों में से कोई भी एक रख दिए, मान लो यही हमने रख दिया। अब बच्चे टी और एन हमारे पास दो ये बच गए, तो इसके लिए हमारे पास कितनी चॉइस है, दो चॉइस है कि बचे हुए दो में से कोई भी एक यहां रख सकते हैं। मान लो एन रख दिए, दो पोजीशन फिक्स कर दी बच्चे। अब बच्चे हमारे पास एक दो तीन चार पांच छह, छह पोजीशन बची है और छह ही लेटर हमारे पास बचे हैं। तो इनको तो आप कितने भी मर्जी तरीके से अरेंज कर सकते हैं, क्योंकि बीच वाले नंबर के लिए कोई कंडीशन नहीं है। तो छह नंबर है, छह हमारे पास, अ, जो है पोजीशन है और छह ही हमारे पास डिफरेंट, अ, नंबर जो है लेटर्स बचे हैं, तो उनको हम अरेंज कर सकते हैं सिक्स फैक्टोरियल तरीके से। तो आएगा थ्री इंटू में आएगा टू इंटू में सिक्स फैक्टोरियल, तो टू इंटू में थ्री इंटू में सिक्स फैक्टोरियल, तो आ जाएगा सिक्स इंटू में सिक्स फैक्टोरियल कितना हो गया सात सौ बीस। तो यहां मल्टीप्लाई करके देख लो कितना आंसर आता है, कितना आएगा भाई, ऑप्शन ए तिरालीस सौ बीस, ऑप्शन ए तिरालीस सौ बीस आंसर आ जाएगा। बहुत बढ़िया, क्या बात है, लाजवाब है। ए ही ऑप्शन है बच्चे, ए ऑप्शन है, ओपी है मामला, हाँ जी ओपी है मामला। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है बच्चे number of permutation n different things हो taken r at a time. अब आपको क्या करना है, एन ऑब्जेक्ट गिवन है, एन में से आर ही ऑब्जेक्ट आपको एक टाइम पे लेने हैं। ठीक है बच्चे, तो अब आपके पास एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट है और एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट में से आर ऑब्जेक्ट ही आपको एक टाइम पे सेलेक्ट करने हैं। तो उस केस में हमारे पास फॉर्मूला होता है बच्चे number of permutation N P R, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं N P R. N P R का फॉर्मूला होता है n factorial divide by एन माइनस में आर का फैक्टोरियल। तो अगर आपको एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट में से आर ऑब्जेक्ट ही सेलेक्ट करने हो, फॉर एग्जाम्पल जैसे find the number of four letter word, four letter word बनाना है that can be formed using the letter of the word history, इस वर्ड्स के लेटर्स का यूज करके। तो सारे लेटर्स डिफरेंट है, कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छह सात, सेवन लेटर है, लेकिन मुझे कितने बनाने हैं, फोर लेटर का वर्ड ही बनाना है। तो सात में से चार लेटर का वर्ड बनाना है, तो सेवन सी पी फोर। तो सात में से चार ही लेटर को अरेंज करना है बच्चे, ठीक है। तो सेवन पी फोर हमारे पास क्या आ जाएगा, टोटल आंसर आ जाएगा सेवन पी फोर। एक तरीका और भी है इस क्वेश्चन को करने का बच्चे, एक तरीका ये है कि आपके पास देखो कितने लेटर का वर्ड बनाना है, फोर लेटर का। तो आप सिंपल फोर बॉक्स बना लीजिए, बना लिया। तो यहां पे देखिए एक दो तीन चार पांच छह सात, तो ये सात आपके पास चॉइस है बच्चे। तो ये आप इस बॉक्स के लिए कितनी चॉइस बनेगी, सेवन चॉइस बनेगी। कोई भी इन सात में से कोई भी एक लेटर उठा लीजिए और इस बॉक्स में रख लीजिए। इस बॉक्स के लिए कितनी चॉइस है, छह। इस बॉक्स के लिए कितनी चॉइस है, पांच, और इसके लिए कितनी चॉइस है, चार। तो आप देख लो, इसकी प्रोडक्ट भी करके देख लो और इसकी वैल्यू भी निकाल के देख लो, यहां पे वैल्यू पुट करके तो आंसर सेम ही आएगा। तो यह आ जाएगा सेवन फैक्टोरियल अपॉन में सेवन माइनस में फोर कितना हो जाएगा, थ्री फैक्टोरियल। तो ये हो जाएगा सेवन इंटू में सिक्स इंटू में फाइव इंटू में फोर इंटू में three factorial divide by three factorial. ये इससे कैंसिल, देख लो ये रिजल्ट और ये रिजल्ट देख लो सेम है। तो इसको इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं। क्लियर है बातचीत? इस तरीके से भी आप इसको लिख सकते हैं भाई। बफर कर रहा नहीं कर रहा यार, सही हो जाएगा। क्लियर है बातचीत? डन है मामला? हाँ जी, क्वेश्चन क्लियर है। तो अगर आपके पास एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट हो, एन में से आर ऑब्जेक्ट आपको जो है अरेंज करने हो, आर ऑब्जेक्ट के टोटल वर्ड्स बनाने हो, तो फॉर्मूला होता है एन पी आर। फॉर्मूला होता है एन पी आर हमारे पास। क्लियर है बातचीत? चलो अब इस क्वेश्चन का आंसर फटाफट हो जाना चाहिए, फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर हो जाना चाहिए बच्चे।
चल इस वर्ड के लेटर्स का यूज करके टोटल में कितने थ्री लेटर वर्ड बना सकता हूं। देखिएगा बच्चे, तीन लेटर का वर्ड बनाना है इस वर्ड के लेटर्स का यूज करके। तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नौ है बच्चे, और तीनों के तीनों क्या है, सारे के सारे डिफरेंट है। तो आप फॉर्मूला लगाओगे नाइन पी थ्री, तो ये आएगा नाइन इंटू में एट इंटू में सेवन। ठीक है बच्चे, नाइन इंटू में एट इंटू में कितना आ जाएगा सेवन। तो इनकी प्रोडक्ट करोगे रिजल्ट आ जाएगा। हाँ जी, प्रोडक्ट करोगे कितना आएगा भाई, आठ चौके बहत्तर, यूनिट डिजिट फोर बनेगा, आंसर आएगा B option is the right answer, B option is the right answer. बहुत बढ़िया, आग लगा दी, तबाही मचा दी। नेक्स्ट, हाँ जी नेक्स्ट तीसरा परमुटेशन, तीसरे टाइप का इसमें क्या क्वेश्चन बनता है बच्चे, तीसरे टाइप का क्वेश्चन देखो, तीसरे टाइप का क्वेश्चन इसमें बनता है बच्चे, permutation of object when all objects not all object are different. मतलब जब आपके कुछ ऑब्जेक्ट्स ऐसे हो जो रिपीट हो रहे हो तो उस केस में टोटल नंबर ऑफ परम्यूटेशन आपकी कितनी आएगी। तो सबसे पहले जैसे देखिए कि find the number of permutation of the word mathematics. इस वर्ड की टोटल अरेंजमेंट हमें निकालनी है, टोटल नंबर ऑफ क्या निकालनी है, अरेंजमेंट निकालनी है, मतलब आपको परमुटेशन निकालनी है। एक बात देखिए, सबसे पहला काम है कि आप ये काउंट कीजिए कि इसमें टोटल कितने लेटर हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह। टोटल इसमें कितने लेटर हैं, ग्यारह लेटर हैं। तो आप यहां लिखेंगे इलेवन फैक्टोरियल डिवाइड में जो लेटर जितनी बार रिपीट हो रहा है, जैसे एम, एम देखो एक और दो, दो बार रिपीट हो रहा है, तो एम दो बार रिपीट हो रहा है इसलिए डिवाइड बाय टू फैक्टोरियल। फिर उसके बाद ए, ए भी देखो दो बार रिपीट हो रहा है तो ए के लिए भी टू फैक्टोरियल। उसके बाद टी, टी भी हमारे पास दो बार रिपीट हो रहा है तो टी के लिए भी टू फैक्टोरियल। मतलब जो लेटर जितनी बार रिपीट हो रहा होता है डिवाइड बाय उतने फैक्टोरियल से हम उसको क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। इसके अलावा एच और ई आपका रिपीट नहीं हो रहा, बाकी कोई भी लेटर आपका रिपीट नहीं हो रहा है, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा eleven factorial divide by two factorial into में टू फैक्टोरियल इंटू में टू फैक्टोरियल। क्लियर है बातचीत? एकदम मामला ओपी है, एकदम क्लियर है बातचीत। अब देखो इसका एक एग्जाम्पल और देखो, जैसे ये एग्जाम्पल है भाई, शाबाश बच्चे, फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, ए से लेके जेड सभी के सभी, उन सभी सोल्व कर दो, ओपी कर दो मामला, एकदम ओपी कर दो मामला। कोलकाता Number of arrangement of the letter of the word, इस वर्ड के लेटर्स की अरेंजमेंट करनी है बच्चे। कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। नंबरों के साथ ही खेलना है बच्चे, तो आप लगा दो eight factorial divide by C कितनी बार आ रहा है? एक और दो, दो बार सी आ रहा है तो divide by two factorial multiply में। उसके बाद ए भी दो बार आ रहा है तो again divide by two factorial multiply में। यहां पे टी भी दो बार आ रहा है तो अगेन टू फैक्टोरियल, तो यह आ जाएगा अपने पास एट इंटू में सेवन इंटू में फोर, ठीक है बच्चे, इन सॉरी सिक्स इंटू में फाइव इंटू में फोर इंटू में थ्री इंटू में टू इंटू में one, divide by two factorial two होता है टू टू, तो टू इंटू में टू इंटू में टू, तो ये इससे कैंसल। तो यहाँ product of first seven natural number, सात नेचुरल नंबर की प्रोडक्ट कितनी होती है? पांच हजार चालीस। B option is the right answer. तबाही मचा दी, B option is the right answer. बहुत ही बढ़िया, क्या बात है भाई, बहुत बढ़िया, दिल खुश कर देता भाई। हाँ जी, बहुत बढ़िया। आगे बढ़े नेक्स्ट पे। How many word can be made from the letter of the word committee? शाबाश, तबाही हो जानी चाहिए कमेंट बॉक्स में। डेफिनेट इंटीग्रल का पीडीएफ भेज देंगे बच्चे, तबाही हो जानी चाहिए कमेंट बॉक्स में। खत्म किस्सा इसका, क्या गुंडा बनेगा ये क्वेश्चन, गुंडे बनने वाले आए नहीं भाई, क्या है फाइव यार पांच सौ लाइक नहीं हुए तुम लोगों से अभी तक, पांच सौ लाइक, क्या गुंडा बनोगे मैं, क्या गुंडा बनोगे हैं? फाइव हंड्रेड लाइक्स नहीं। तबाही, क्या आंसर आएगा बच्चे? शाबाश, क्या आंसर आएगा? एकदम इजी, बी ऑप्शन, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, तो नौ है तो नाइन फैक्टोरियल डिवाइड बाय, देखो ई भी दो बार आ रहा है, टी भी दो बार आ रहा है और एम भी दो बार आ रहा है, तो अगेन टू फैक्टोरियल की क्यूब हो जाएगा। तो B option is the right answer, B option आपका यहां पे राइट आंसर हो जाता है। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, क्या बात है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ जी बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर किस तरीके से करेंगे, किस तरीके से करेंगे? How many five digit number formed using the digit this? Telephone number बनाना है, क्या बनाना है? हाँ जी, फाइव डिजिट टेलीफोन नंबर बनाना है बच्चे।
फाइव डिजिट टेलीफोन नंबर बनाना है, एटलीस्ट वन डिजिट जो है वो क्या होनी चाहिए आपकी रिपीटेड, कम से कम एक डिजिट आपकी रिपीटेड होनी चाहिए। तो इस टाइप के क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, जरा ये देखिए, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए बच्चे, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, इसने बोल दिया कि एटलीस्ट वन डिजिट, कम से कम एक डिजिट आपकी रिपीट होनी चाहिए। तो कितने डिजिट का नंबर बनाना है? फाइव डिजिट का टेलीफोन नंबर बनाना है, याद रखना। और टेलीफोन नंबर में आपका जो पहला नंबर है वो जीरो हो सकता है, ये बात ध्यान रखना। तो जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन आए कि फाइव डिजिट का टेलीफोन नंबर बनाना है, इसने बोला है at least one, at least one there digit is repeated, तो कम से कम एक डिजिट तो रिपीट जरूर होनी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, तो एटलीस्ट वन दिमाग में बिठा लो बच्चे, जब भी आपको एटलीस्ट वन बोले, जब भी आपको एटलीस्ट वन बोले तो उस केस में क्या करेंगे हम, रिपीटिशन, रिपीटिशन अलाउ वाले केस में से माइनस कर देंगे नोट अलाउड वाला केस। तो जैसे अगर आप फाइव डिजिट नंबर बना लो जिसमें रिपीटेशन आपको अलाउड है, तो रिपीटेशन अलाउड है तो फाइव डिजिट नंबर बनेंगे टेन की पावर फाइव, क्योंकि पाँच नंबर है बच्चे, तो पहले के लिए भी दस चॉइस होगी जीरो से लेकर नाइन तक, दूसरे के लिए भी दस चॉइस है, तीसरे के लिए भी दस चॉइस है, नेक्स्ट के लिए भी दस चॉइस है। तो पाँच डिजिट के टोटल रिपीटेशन अगर मुझे अलाउड है तो टेन की पावर फाइव मैं टोटल नंबर बना सकता हूं। और अगर रिपीटेशन मुझे अलाउड नहीं है, जैसे बॉक्स के थ्रू अगर मैं देखूं तो यह है एक दो तीन चार पांच, रिपीटेशन मुझे अलाउ नहीं है बच्चे, तो इसका मतलब इसके लिए मेरे पास दस चॉइस है, इसके लिए नौ, इसके लिए आठ, इसके लिए सात और इसके लिए छह। तो इसमें से माइनस कर देंगे टेन इंटू में नाइन इंटू में एट इंटू में सेवन इंटू में सिक्स, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। इसमें से इसको माइनस करके आप देख लेना, D option is the right answer, D option is the right answer, D option is the right answer बच्चे। सर डी की टेन की पावर फाइव, बच्चे टेलीफोन नंबर बनाना है, यही तो खास बात है, यही तो खास बात है। क्या टेलीफोन नंबर आपका जीरो से स्टार्ट नहीं हो सकता? हो सकता है बच्चे, जीरो से start telephone number. Telephone number के केस में हम जीरो से स्टार्ट कर सकते हैं, टेलीफोन नंबर में क्या ही फर्क पड़ता है, टेलीफोन नंबर आपका जीरो से स्टार्ट हो सकता है, ठीक है ना, यही तो बात है बच्चे। टेलीफोन नंबर आपका जीरो से स्टार्ट हो सकता है बच्चे। तो जब भी आपको एटलीस्ट वन बनाना हो, याद रखना एटलीस्ट वन बनाना हो, तो आप क्या करो, सबसे पहला काम है कि अगर आपको फाइव डिजिट का टेलीफोन नंबर बनाना है, तो अगर मैं फाइव डिजिट की बात करूँ तो सबसे पहले मैं टोटल कितने नंबर बना सकता हूं अगर मुझे रिपीटेशन अलाउड है तो। तो रिपीटेशन अगर अलाउड है तो इस बॉक्स के लिए 10 चॉइस है, इसके लिए भी 10 है, इसके लिए भी 10 है और इसके लिए भी 10 है और इसके लिए भी 10 चॉइस है, क्योंकि कोई भी नंबर अगर बनता है तो वो इन डिजिट्स का यूज करके ही बनता है। इन 10 नंबर का यूज करके ही बनेगा अगर कोई भी नंबर बनाएंगे तो। तो पहले के लिए 10 है, दूसरे के लिए भी 10, नेक्स्ट 10 10 10, अगर मुझे रिपीटेशन अलाउड है तो। क्लियर है बातचीत? रिपीटेशन अगर मुझे अलाउड है तो इसके लिए 10 10 10, सबके लिए 10 हो गया, तो ये आ गया 10 की पावर 5, टोटल मैं इतने टेलीफोन नंबर बना सकता हूं। अब दूसरा ये कहता है कि अगर रिपीटेशन not allowed हो, अगर मुझे रिपीटेशन अलाउड नहीं है तो उस केस में इसके लिए 10 चॉइस है, इन 10 में से कोई भी नंबर रख लेंगे। अब जो यहाँ यूज कर लिया वो यहाँ दोबारा से यूज नहीं कर सकते, तो इसके लिए 9 चॉइस, इसके लिए 8, इसके लिए 7 और इसके लिए 6 हो जाएगा। तो उस केस में आंसर आएगा 10 इंटू में 9 इंटू में 8 इंटू में 7 इंटू में 6। ठीक है बच्चे, तो उस केस में ये इतने आपके 5 डिजिट नंबर बनेंगे जब रिपीटेशन हमें अलाउड नहीं हो। ये है जब रिपीटेशन अलाउड हो और ये है जब रिपीटेशन अलाउड ना हो। क्लियर है बात? तो अब हमें निकालना क्या था, एटलीस्ट वन का। तो एटलीस्ट वन निकालना हो तो एटलीस्ट वन के केस में हमें क्या करना होता है कि रिपीटेशन अलाउड में से माइनस करना होता है रिपीटेशन not allowed. तो रिपीटेशन अलाउड में से माइनस कर दो रिपीटेशन not allowed, तो वो आंसर आ जाता है एटलीस्ट वन का। तो वो आंसर आएगा आपका डी ऑप्शन, चेक कर लेना, D option is the right answer. हाँ जी, क्लियर है बच्चे? क्लियर है? अरे प्रोडक्ट तो करनी पड़ेगी बच्चे, प्रोडक्ट तो करनी पड़ेगी। इसमें कोई, इसमें क्या ट्रिक बताऊं कि सर इनकी प्रोडक्ट क्या होगी? भाई प्रोडक्ट तो करनी पड़ेगी, गुणा भाग का क्या है करना है, है? नेक्स्ट बच्चे फटाफट आंसर बताएंगे। हाँ जी ट्रिक बताओ। अरे क्या है शुभम पांडे, क्या क्या ट्रिक बताएं इसमें भाई? टेन की power five, ten into nine into eight into seven into, product करनी पड़ेगी भाई, ट्रिक क्या बताएं? आंसर तो वही आना है, टेन की पावर फाइव नहीं कर सकते, प्रोडक्ट नहीं कर सकते, हो गया बस, टाई टाई फिस, सिंपल है।
करना तो उस केस में भी पड़ेगा भाई, प्रोडक्ट तो हर केस में करनी पड़ेगी, प्रोडक्ट तो आपको हर केस में करनी पड़ेगी, सिंपल बात है। How many line letter, 9 letter word can be formed using the letter of the word this. 9 letter word ही आपको गिवन है भाई, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो आ जाएगा 9 फैक्टोरियल डिवाइड बाय, देखिए ए कितनी बार रिपीट हो रहा है, 1 2 3 4, ए कितनी बार रिपीट हो रहा है, 4 फैक्टोरियल हो जाएगा। 4 बार रिपीट हो रहा है ए, एल कितनी बार आ रहा है, 2 बार एल आ रहा है, तो अगेन 2 फैक्टोरियल। तो इसको मैं लिखूँगा 9 इंटू में 8 इंटू में 7 इंटू में 6 इंटू में 5 इंटू में 4 फैक्टोरियल डिवाइड बाई ये हो जाएगा 4 फैक्टोरियल इंटू में 2, ये इससे कैंसिल, 4 फैक्टोरियल से 4 फैक्टोरियल कैंसिल, और यहाँ पे इसको इससे कैंसिल कर देते हैं हम, 4 आ गया। तो हम इनकी प्रोडक्ट कर लेते हैं, तो ये आ जाएगा 9 इंटू में 7 इंटू में ये कितना हो जाएगा हमारे पास, पाँच छह के तीस और ये 120 हो जाएगा। इन दोनों, इन तीनों के प्रोडक्ट करेंगे, है ना, तो ये आ जाएगा 120 इंटू में 7। अब इनकी प्रोडक्ट कर लो, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा भाई, इनके प्रोडक्ट कर लो, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। क्लियर है बातचीत, डन है? हाँ जी, जो भी प्रोडक्ट आए आप कर लीजिएगा बच्चे। कितना आएगा? अरे 2 बार 7 क्यों लिख रहा हूं मैं, ठीक है भाई, 9 इंटू में 7 इंटू में एक सौ बीस, ये आ जाएगा भाई। प्रोडक्ट करेंगे कितना आ जाएगा हमारे पास, चेक कर लीजिएगा आप लोग। Next question, how many way can 5 letters can be posted in 4 letter boxes. शाबाश बच्चे, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, शाबाश बताइए। How many way 5 letters can be posted in 4 letter boxes? A option, fix की पावर नॉन फिक्स या नॉन फिक्स की पावर फिक्स? फिक्स की पावर नॉन फिक्स होता है। लेटर बॉक्स आपके क्या है, फिक्स है, ठीक है ना, और इस लेटर्स क्या है, नॉन फिक्स है, तो फिक्स की पावर नॉन फिक्स, तो 4 की पावर 5, 4 की पावर 5 आपका आंसर है। ठीक है बच्चे, A option is the right answer, A option is the right answer. Previous year question है बच्चे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। फिक्स की पावर नॉन फिक्स, बहुत बढ़िया।
फिक्स की पावर नॉन फिक्स है ना, तो फिक्स की पावर नॉन फिक्स आ जाएगा। लेटर बॉक्स आपके फिक्स होते हैं, अब लेटर आपके फिक्स नहीं है, आप कौन से भी लेटर बॉक्स में कोई भी लेटर इंसर्ट कर सकते हैं। तो इसका मतलब फिक्स की पावर नॉन फिक्स, तो आ जाएगा अपने पास फाइव की पावर फोर हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले next total number of permutation, मतलब सर्कल के अंदर सर्कुलर परमुटेशन आप जो है निकाल सकते हैं बच्चे, ठीक है। एक मिनट, थोड़ा सब्र कर लिया करो भाई, रिपीट कर देता हूं। अरे रुक जा भाई सक्सेना। देखो number of circular permutation, number of circular permutation, देखिए बच्चे सर्कुलर परमुटेशन अलग होती है और सीधा अरेंजमेंट करना अलग होता है। अगर आपके पास एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट है तो अगर रो के अंदर अरेंजमेंट करनी हो तो एन फैक्टोरियल, लेकिन अगर सर्कल के अंदर एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट की हम अरेंजमेंट करते हैं तो जब आपको एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट गिवन हो और एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट को अगर आपको सर्कुलर और परमुटेशन उसकी निकालनी है तो अगर सर्कुलर परमुटेशन निकाले तो वो फॉर्मूला होता है आपके पास उस केस में एन माइनस वन फैक्टोरियल। तो एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट को अगर आपको एक सर्कल के अंदर अरेंजमेंट करना हो, सर्कुलर परमुटेशन जिसको हम बोलते हैं, तो उस केस में आपके पास टोटल नंबर ऑफ परमुटेशन होती है एन माइनस वन का फैक्टोरियल। दूसरा है आपके पास, दूसरा पॉइंट है number of way in which N person, N person मतलब एन पीपल आपको गिवन है कि दस पर्सन है, दस पर्सन को आपको सर्कुलर टेबल के अराउंड क्या करना है, अरेंज करना है, तो टोटल आप कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं। <clears throat> क्या करें यार, ये नेट ने तो दिमाग खराब कर दिया है। ये नेट ने तो दिमाग खराब कर दिया भाई। बढ़िया क्लास चल रही होती है ऐसे ही, बस इसने दिमाग का दही कर दिया भाई। दूसरा देखो बच्चे, दूसरा पॉइंट क्या है कि number of way in which N person, N person है can be seated around a, seated around a round table, मतलब सर्कल के अराउंड, राउंड टेबल होगा तो सर्कल होगा, तो एन पर्सन है, एन पर्सन को आप टोटल कितने तरीके से राउंड टेबल के अराउंड उसको टोटल कितने तरीके से बिठा सकते हो, तो आपका आंसर रहेगा एन माइनस वन फैक्टोरियल। तो उस केस में भी आपका आंसर क्या रहता है, एन माइनस वन फैक्टोरियल रहता है। नेक्स्ट है number of way in which N different beds can be arranged to from a form a necklace. देख लो नेकलेस बनाने हैं आपको एन डिफरेंट टाइप के, मतलब अलग-अलग, जैसे स्टोन दिए हुए हैं, मोती दिए हुए हैं, ठीक है बच्चे। तो आपको उन एन डिफरेंट स्टोन्स का यूज करके आप टोटल कितने नेकलेस बना सकते हो, तो उस केस में आपका फॉर्मूला होता है वन बाय टू इंटू में एन माइनस वन का फैक्टोरियल। क्या आंसर आएगा भाई, वन बाय टू इंटू में एन माइनस वन का फैक्टोरियल। क्लियर है बातचीत, डन है भाई, क्लियर है। अब देखो इससे रिलेटेड मैं आपको एग्जांपल करवाता हूं। देखिए यहां पे जैसे पहला एग्जांपल है बच्चे, जैसे how many way a garland can be made from the exactly ten flower. तो जब भी आपको गार्लैंड बनाना हो या नेकलेस बनाना हो तो उस केस में हमारा जो फॉर्मूला यूज होता है बच्चे, वो यूज होता है एन बाय टू मल्टीप्लाई में एन माइनस वन का फैक्टोरियल। तो आपको यहाँ पे गार्लैंड बनाना है या आपको नेकलेस बनाना है तो कितने फ्लावर्स, कितने फूल दिए हुए हैं आपको, दस फूल दिए हुए हैं। कितने फूल दिए हुए हैं आपको, दस फूल दिए हुए हैं। तो फॉर्मूला लगेगा वन बाय टू इंटू में एन माइनस वन का फैक्टोरियल। तो वन बाय टू इंटू में एन, एन कितना है टेन, टेन माइनस वन करेंगे नाइन फैक्टोरियल। तो nine factorial divide by two, D option is the right answer, D option is the right answer. बहुत बढ़िया, ठीक है। जैसे गुलदस्ता बनाना हो बच्चे, गुलदस्ता है, गुलदस्ता नहीं देते हैं हम, हाँ जी, क्लियर है बात? तो अगर आपको जितने भी फूल दिए हुए हैं उनसे अगर आपको गार्लैंड बनाना है या आपको नेकलेस बनाना है, जितने भी आपके पास स्टोन है वगैरह है जो भी है, तो अगर नेकलेस बनाना है, गार्लैंड बनाना है, तो उस केस में आपका सिंपल ये फॉर्मूला होता है n minus one factorial divide by two, आपके पास आंसर आ जाएगा। क्लियर है बातचीत? डन है, मामला ओपी है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चे, शाबाश, फटाफट आंसर कमेंट कर दीजिए। हाँ जी, फटाफट आंसर कमेंट कर दीजिए, फटाफट आंसर कमेंट कर दीजिए, फटाफट। अरे कहाँ यार, गर्लफ्रेंड को देने के लिए, अरे छोटे काम नहीं करते हम जिंदगी में। अरे the number of ways in which five bands of different factorial, तो one upon two, four factorial की वैल्यू ट्वेंटी फोर, ये इससे कैंसिल होके ट्वेल्व हमारा आंसर आ जाएगा। A option is the right answer, A option is the right answer, A option हमारा राइट आंसर है। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। Next question, how many way five boys and five girls sit in a circular circle, sorry, so that no boys sit together. कोई भी लड़का एक साथ नहीं होना चाहिए, कोई भी लड़का एक साथ नहीं होना चाहिए। एक चीज मैं आपको बताऊं सिंपल, यहां पे आप क्या कर सकते हैं, कितने बॉयज हैं बच्चे? फाइव बॉयज एंड फाइव गर्ल्स हैं। कितनी बॉयज हैं? फाइव बॉयज एंड फाइव गर्ल्स हैं। तो पांच लड़कों को मैं टोटल एक सर्कल के अराउंड कितने तरीके से बिठा सकता हूं? तो मैंने अभी बताया ना, एन पर्सन हो और एन पर्सन को अगर राउंड टेबल के अराउंड बिठाना हो तो एन माइनस वन फैक्टोरियल आपका लगता है। तो एन माइनस वन फैक्टोरियल लगता है। तो फाइव बॉयज को अगर हम बिठाएंगे तो उसके लिए n minus one factorial multiply में फाइव गर्ल्स है उसके लिए एम फैक्टोरियल होता है। तो यहाँ पे एन माइनस वन इसमें से एक कम करोगे फोर फैक्टोरियल मल्टीप्लाई में गर्ल्स कितनी है फाइव, तो फाइव फैक्टोरियल। सिंपल होता है। B option is the right answer, B option is the right answer. मतलब जिसको पहले हम बिठाएंगे, जिसको हम पहले बिठाते हैं उसको हम काउंट नहीं करते हैं। तो पहला एक कम कर दो, बाकी सारे बिठा दो आप। तो B option is the right answer, सीधा आंसर हो जाता है बी ऑप्शन। बहुत बढ़िया, हाँ जी, नेक्स्ट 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 पे आ जाते हैं। नेक्स्ट बच्चे आ जाता है हमारे पास कॉम्बिनेशन। नेक्स्ट क्या आता है? कॉम्बिनेशन। कॉम्बिनेशन का मतलब होता है बच्चे सेलेक्ट करना। कॉम्बिनेशन का मतलब होता है सेलेक्ट करना बच्चे, ठीक है। सर <clears throat> लेवल बढ़ा दो अब भाई, यही लेवल आता है NDA के अंदर, और लेवल का क्या मैं यहाँ पे क्या बिठा दूँ लाके, है। अरेंजमेंट में ये दोनों डिफरेंट थिंग्स होती है, ये दोनों टू डिफरेंट चीजें हैं, ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं बच्चे। अरेंजमेंट की अगर हम बात करें तो ये ए बी और बी ए है, ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं। लेकिन कॉम्बिनेशन की अगर हम बात करें, ओ भाई साहब फिर से बफर, क्या रिपीट करना है भाई? अरे भाई रिपीट क्या करना है? अभी तो मैंने कुछ करवाया ही नहीं है, रिपीट क्या करूं? <laughs> डेफिनेशन, अरे अभी तक तो बताई नहीं है नलायकों, अभी तक तो डेफिनेशन बताई नहीं है, अभी तक तो डेफिनेशन बताई नहीं है मैंने। <laughs> चलो देखो यहाँ पे कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन का मतलब होता है बच्चे अरेंज, सिलेक्शन करना। कॉम्बिनेशन का मतलब होता है सिलेक्शन करना। जब बात सिलेक्शन की आती है तो वहाँ हमारा कॉम्बिनेशन यूज होता है। जैसे मैं एक चीज बताता हूँ आप लोगों को, यहाँ पे अगर मान लो हमारे पास है ए बी और एक है बी ए, तो अब ये आपके पास अरेंजमेंट में तो दो अलग-अलग चीजें हैं बच्चे। अरेंजमेंट की बात करेंगे तो ये दो अलग-अलग चीजें हैं, ए बी और बी ए, ठीक है, अरेंजमेंट की अगर हम बात करें। लेकिन अगर कॉम्बिनेशन की बात करें तो दोनों का मतलब एक ही है, दोनों का मतलब एक ही है, चाहे आप ए बी लिखो चाहे आप बी ए लिखो, क्योंकि कॉम्बिनेशन में होता है सेलेक्ट, सिलेक्शन करना। तो अगर आप ए बी को सिलेक्ट कर रहे हो या बी ए को सिलेक्ट कर रहे हो, बात एक ही है। अगर आपके दो दोस्त हैं, मान लो तीन दोस्त हैं, एक राम है, एक श्याम है, एक गोलू है बेचारा। तो अगर आपको मैं बोलूं कि दो दोस्त आप सेलेक्ट कर लो, तो आप कहोगे कि मैं राम और श्याम को सेलेक्ट कर रहा हूं, ठीक है। मैंने क्या कर लिया, राम और श्याम, ये दो दोस्त मेरे को चाहिए, एक राम चाहिए और एक श्याम चाहिए। अच्छा, और मैंने कहा अच्छा आप श्याम और राम को सिलेक्ट कर रहे हो, तो मतलब तो दोनों का एक ही है, चाहे राम और श्याम बोलो या श्याम और राम बोलो, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो सिलेक्शन कॉम्बिनेशन में आपका ए बी लिखो या बी ए लिखो, दोनों का मतलब सेम होता है, दोनों में अलग-अलग चीजें ये नहीं होती है। गोलू बेचारा रह गया, बेवफा दोस्त है उसका, उसको सिलेक्ट ही नहीं कर रहा, ठीक है भाई। तो ये गोलू वही है जो आपके कमेंट बॉक्स में फालतू कमेंट करते हैं, तो ये गोलू वही है जो रह जाते हैं, इसको कोई सिलेक्ट नहीं करता है, क्योंकि वो पैदा ही कमेंट होने के, कमेंट करने के लिए ही पैदा हुआ है कि मैं पैदा इसलिए हुआ हूं कि मैं जाके फालतू कमेंट करूंगा क्लास में, ठीक है भाई, ओके। तो इसलिए उनको कोई सिलेक्ट नहीं करता है। क्लियर बात? तो यहां पे बात आ रही है कॉम्बिनेशन की। तो पहला पॉइंट है बच्चे, पॉइंट नंबर वन, पहला पॉइंट ये है कि combination of N different object, N different object है आपके पास और उसमें से आर ऑब्जेक्ट आपको एक टाइम पे क्या करने हैं बच्चे, सेलेक्ट करने हैं। तो एन में से आर ऑब्जेक्ट आपको क्या करने हैं, सेलेक्ट करने हैं बच्चे। तो एन में से जब आर ऑब्जेक्ट हम सेलेक्ट करेंगे तो फॉर्मूला यूज होता है हमारे पास N C R, N C R. तो एनसीआर फॉर्मूला यूज होता है, एनसीआर, एनसीआर, एनसीआर का फॉर्मूला होता है बच्चे N factorial divide by R factorial multiply में एन माइनस आर का फैक्टोरियल, ठीक है। तो अगर आपको एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट गिवन हो और एन में से आर ऑब्जेक्ट आपको सेलेक्ट करने हो, याद रखना आर ऑब्जेक्ट आपको सेलेक्ट करने हैं, तो एन में से जब आर ऑब्जेक्ट आप सेलेक्ट करेंगे तो N factorial divide by R factorial into में एन माइनस आर का फैक्टोरियल। तो ये हमारे पास क्या लगेगा, फॉर्मूला लगेगा। ये हमारे पास क्या लगेगा, फॉर्मूला लगेगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको बताता हूं, जैसे ये देखो, how many triangle, how many triangle can be formed joining the vertices of hexagon. अब हेक्सागोन के अंदर कितने वर्टिसेस होते हैं भाई, छह वर्टिसेस होते हैं। कितने होते हैं, छह वर्टिसेस, है ना। और ट्रायंगल बनाने के लिए कितने चाहिए, तीन वर्टिसेस, है ना। तो टोटल हमारे पास छह वर्टिसेस गिवन है, तो छह अलग-अलग वर्टिसेस है और मुझे कितने चाहिए, तीन चाहिए। तो छह में से तीन मुझे क्या करने पड़ेंगे, सेलेक्ट करने पड़ेंगे। तो सिक्स सी थ्री आपके पास आंसर आ जाएगा। तो सिक्स सी थ्री, तो सिक्स सी थ्री की वैल्यू आप लिखोगे सिक्स इंटू में फाइव इंटू में फोर डिवाइड बाय थ्री इंटू में टू इंटू में वन। तो आप तो या तो वो फॉर्मूला लगा लो six factorial divide by six minus में three factorial divide by three factorial, एक ही बात है। तो यहाँ से आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। क्लियर है बातचीत, डन है। तो ये इससे कैंसिल होके बीस आपका आंसर है। Option B is the right answer, option B is the right answer. बहुत बढ़िया, बी ऑप्शन आपका जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है। बहुत बढ़िया, हाँ जी बच्चे, बहुत बढ़िया। क्लियर है बातचीत, डन है। इतना मामला ओपी है, एकदम डन है, कोई दिक्कत कोई परेशानी जेब में ही है सर। हाँ जी क्लियर है, मामला ओपी हो जाता है, सही है फिर, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट देखो, in a conference of eight person, आठ बंदों की कॉन्फ्रेंस है, each person shakes hand with the other one only, ठीक है, then the total number of shake hand shall be, ठीक है भाई, हाथ मिलाना है, आपके दोस्त हैं, दस दोस्त हैं, आप सभी दोस्त के साथ, हर दोस्त एक दूसरे के साथ हाथ मिलाता है। अब देखो यार, हाथ मिलाने के लिए कम से कम दो बंदे तो चाहिए। तो अब आपके पास टोटल कितने बंदे हैं, आठ बंदे। हाथ मिलाने के लिए कम से कम दो बंदे तो चाहिए, मतलब दो बंदे आपको क्या करने चाहिए, दो बंदे एक साथ हाथ मिलाएँगे, एक आप हो एक आपका दोस्त है, दोनों ने हाथ मिलाया, बात खत्म। फिर उसके साथ दूसरे के साथ हाथ मिलाया, फिर इन दोनों ने हाथ मिलाया, फिर तीसरे के साथ हाथ मिलाया, ऐसे करके सबने एक दूसरे के साथ हाथ मिलाए हैं। ऐसे करके सबने एक दूसरे के साथ क्या है, हाथ मिलाए हैं बच्चे। क्लियर बात? तो सबने एक दूसरे के साथ हाथ मिलाए हैं, तो टोटल नंबर ऑफ हैंडशेक, तो आपको बताना है कि हैंडशेक टोटल कितने हुए हैं। तो टोटल पर्सन कितने, आठ, और कितने सेलेक्ट करने पड़ेंगे हाथ मिलाने के लिए, दो, तो एट सी टू लगा दो, आंसर आ जाएगा। एट इंटू में seven divide by two into में वन, ये इससे कैंसिल होके फोर, तो अट्ठाईस आपका आंसर है डी ऑप्शन। अट्ठाईस आपका आंसर है डी ऑप्शन। क्लियर है बातचीत, डन है भाई, मामला ओपी है। कोरोना के केस में सर हाथ मिलाना बंद कर दिया था, क्या ही बताएँ यार। <laughs> <clears throat> कोरोना का नाम मत ले, काम सारा खराब कर दिया उसने। क्लियर है बच्चे? डन है, खत्म है एक हिस्सा इसका। चलो रिपीट कर दो सर। ओपी बोलते देखो भाई, हाथ मिलाने के लिए कम से कम दो बंदे तो चाहिए, यही बात है ना कि हाथ दो बंदे मिलाते हैं एक साथ, कभी दस बंदे हाथ मिला रहे हैं ऐसे करके, दो ही बंदे हाथ मिलाते हैं, ठीक है। तो टोटल कितने पर्सन है? आठ। तो एट सी टू फॉर्मूला लगा दो, सिंपल है। तो एन पर्सन हो, हैंडशेक का फॉर्मूला आता है बच्चे एन सी टू, ठीक है। एन पर्सन है, हाथ मिला रहे हैं तो फॉर्मूला लगा देगा एट सी टू, तो एट सी टू का आंसर आ जाता है हमारे पास कितना? अट्ठाईस। सिंपल, क्लियर है बात। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए शाबाश फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए फटाफट। कोरोना निकल जाएगा बाहर। Buffer OP, buffer OP, buffer OP हो गया भाई। क्या कर रहे हैं बताओ, देखो अलग ही चल रहा है इसका लेवल भी है। ओपी बोलते बफर को। देखो बच्चे, ये कहता है how many four consonant and three vowels can be formed from the three consonant and four five vowels. देखिए बच्चे कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, बड़े ध्यान से समझिएगा, ठीक है। हाँ जी, नन ऑफ these बता रहा है कोई। अरे भाई पहले क्वेश्चन को तो देख। How many words, बच्चे टोटल वर्ड्स बनाने हैं अपने को। Four consonant and three vowels आपको कंसीडर करने हैं। देखिएगा आपके पास कॉन्सोनेंट कितने हैं बच्चे, छह कॉन्सोनेंट है, लेकिन हमें कितने चाहिए, चार कॉन्सोनेंट चाहिए। हमें क्या करना है, छह में से कोई भी चार कॉन्सोनेंट हमें क्या करने पड़ेंगे, सेलेक्ट करने पड़ेंगे। टोटल हमारे पास छह कॉन्सोनेंट है, जो भी वर्ड मुझे बनाना है उसमें चार कॉन्सोनेंट की मेरे को रिक्वायरमेंट है, तो टोटल छह है, छह में से चार कॉन्सोनेंट मुझे चाहिए, तो सिक्स सी फोर आएगा। मल्टीप्लाई में बच्चे फाइव वोवल्स अपने को गिवन है, लेकिन मुझे थ्री वोवल्स चाहिए, तो मल्टीप्लाई में पाँच में से कोई भी तीन मुझे सिलेक्ट करने पड़ेंगे, फाइव सी थ्री आएगा। लेकिन सबसे मेन चीज ये ट्विस्ट ये है बच्चे कि आप कितने लेटर का वर्ड बना रहे हो। फोर कॉन्सोनेंट है, थ्री वोवल्स है, तो सेवन लेटर का वर्ड आपके पास बन रहा है, तो मल्टीप्लाई में सेवन फैक्टोरियल भी आपके पास आएगा। क्यों? क्योंकि वहाँ अरेंजमेंट भी तो लगेगी। अगर मान लो आपने एक यूज कर लिया ए, एक बी, एक सी, एक डी, ई, ठीक है, एफ जी एच, मैं जनरली ये मान रहा हूं बच्चे, जनरली मान रहा हूं कि आपने ये लेटर सेलेक्ट कर लिए, ये लेटर्स आपने सेलेक्ट कर लिए, तो इनका अपोजिशन आप आपस में इंटरचेंज करके आप डिफरेंट डिफरेंट वर्ड भी तो बना सकते हो। जो, जरूरी नहीं है ए यहाँ पे हो सकता है, यहाँ पे बी हो और यहाँ पे ए हो, है ना, तो वो भी तो एक डिफरेंट वर्ड बन गया। इसलिए मल्टीप्लाई में सेवन फैक्टोरियल भी आपका आता है। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए कि जब आपको वर्ड बनाना हो, दिमाग में बिठा लो, जब आपको शब्द बनाने हो तो आपको पहले क्या करना पड़ेगा कि छह में से चार कॉन्सोनेंट सेलेक्ट करने हैं, पाँच में से तीन वोवल सेलेक्ट करने हैं, और मल्टीप्लाई में कितने लेटर आपने सेलेक्ट किए, सात लेटर का वर्ड बनाना है, तो मल्टीप्लाई में सेवन फैक्टोरियल भी आपका आएगा, और इसकी वैल्यू होती है सात, सात लाख छप्पन हजार। B option in the house, B option is the right answer. Officer बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, B option is the right answer बच्चे, बी ऑप्शन आपका यहां पे राइट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ जी बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कौन बताएगा, फटाफट बता दो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए फटाफट बच्चे। ये कहता है टू फुल फील, फुल नहीं फील, ट्वेल्व वैकेंसी, बारह वैकेंसी है, देयर आर ट्वेंटी फाइव कैंडिडेट, वहां पे पच्चीस कैंडिडेट है, ऑफ which फाइव from schedule caste. देखिए बच्चे, टोटल आपके पास 25 कैंडिडेट है। टोटल आपके पास कितने कैंडिडेट है? 25 कैंडिडेट हैं। 25 में से 5 कैंडिडेट जो है वो आपके शेड्यूल कास्ट के हैं, मतलब एससी कास्ट के हैं। तो 25 में से 5 शेड्यूल कास्ट के हैं, तो 5 स्टूडेंट आपके शेड्यूल कास्ट के हैं, तो इसका मतलब 20 स्टूडेंट आपके शेड्यूल कास्ट के नहीं है। तो नोट शेड्यूल कास्ट। क्लियर है बच्चे? इतना काम हो गया। अब इसने बोला कि 3 of vacancies are reserved for schedule caste candidates while the rest are open for all. तो ये टोटल कितनी वैकेंसी थी? 12। तो 12 में से 12 में से 3 वैकेंसी जो है वो आपकी शेड्यूल कास्ट वालों के लिए फिक्स है, रिजर्व है, और पीछे जो 9 वैकेंसी बची वो आपकी बचे हुए आल सभी के लिए है। ठीक है। Then ये कहता है कि number of way in which the selection can be made. तो हमें बताना है कि टोटल कितने तरीके से हम सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिएगा बच्चे, शेड्यूल कास्ट के कितने स्टूडेंट हैं? 5 स्टूडेंट हैं। तो इन पाँचों के लिए वैकेंसी कितनी है? 3, क्योंकि ये शेड्यूल कास्ट के लिए शेड्यूल कास्ट की वैकेंसी रिजर्व है। तो 5 के लिए कितनी है? 3 वैकेंसी। तो इन 5 में से कोई भी 3 हमें क्या करने पड़ेंगे? सेलेक्ट करने पड़ेंगे। तो फाइव सी थ्री मल्टीप्लाई में अब यहां पे कितने बच्चे बच्चे? 20। कितने बच्चे? 20 बच्चे। हाँ जी, अब आंसर बताओ, शाबाश। अरे यार ये तो मतलब नेक्स्ट आंसर बताओ बच्चे क्या आएगा आगे। नन ऑफ these लगा रहे हैं नलायक। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो। ये 20 पे मत जाओ तुम लोग, ये 20 पे मत जाओ। ये क्या लिखा हुआ है कि 3 वैकेंसी रिजर्व है for schedule caste candidate, while the rest are all open to all. जो बच गई है वो सभी के लिए है। तो कैंडिडेट भी तो बचे हैं यार, तो कैंडिडेट भी तो बचे हैं। इसको ऐसे लेके चलो ना, ऐसे लेके चलो कि 25 कैंडिडेट है, 25 में से 5 कैंडिडेट जो है वो एससी कास्ट के, मतलब शेड्यूल कास्ट के हैं, और शेड्यूल कास्ट के लिए 3 वैकेंसी है। तो 5 में से कोई भी 3 स्टूडेंट पाँच में से कोई भी तीन स्टूडेंट इस वैकेंसी को फिल कर देंगे भाई। पाँच में से कोई भी तीन स्टूडेंट ही सिलेक्ट होंगे, पाँचों के पाँचों तो सिलेक्ट नहीं होंगे। तो पाँच में से कोई भी तीन स्टूडेंट उस वैकेंसी को, जो तीन वैकेंसी जो जीत रिजर्व थी, तीन वैकेंसी को फुल कर देंगे। तो पाँच में से तीन स्टूडेंट तीन वैकेंसी को फिल कर देंगे। अब बच्चे दो स्टूडेंट एक्स्ट्रा, आप अपने ऊपर ही ले लो कि आप पाँच दोस्त हो, सामने तीन वैकेंसी है, तो आप तीन दोस्त तो सिलेक्ट हो गए, अब दो दोस्त बच गए भाई, क्योंकि तीन ही वैकेंसी है उनके लिए, दो तो वो बच गए, और आपके पास टोटल कितने थे? पच्चीस। पच्चीस में से तीन तो तीन वैकेंसी लेके बैठ गए, अब बचे कितने? बाईस। बाईस बच गए ना, क्योंकि पाँच तो शेड्यूल कास्ट के थे जो तीन वैकेंसी ले गए, तो दो शेड्यूल कास्ट के बच गए, दो स्टूडेंट शेड्यूल कास्ट के बच गए, और बाई बीस अपने दूसरे बच गए, टोटल बाईस स्टूडेंट बच गए। और वैकेंसी पीछे कितनी बची? नौ। तो बाईस में से नौ स्टूडेंट कोई भी सिलेक्ट हो जाएँगे। तो ये आपका आंसर होगा। वो जो पीछे बच गई है वो सभी के लिए ना, ऑल स्टूडेंट के लिए है। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है बच्चे, A option is the right answer. A option यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। यही है इस क्वेश्चन में समझने वाली चीज, यही बात थी इस क्वेश्चन में, क्योंकि दो स्टूडेंट वहाँ बचेंगे। क्लियर है बात? हाँ जी, A option is the right answer. Clear है? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट में। ये कहता है in how many way cricket team can be selected from a group of 25 players containing 10 batsman, batsman है भाई। जब अब 25 प्लेयर्स की टीम है, 25 प्लेयर है टोटल, जिसमें से बैट्समैन कितने हैं? 10। तो 25 प्लेयर हैं टोटल, जिसमें से 10 हमारे पास बैट्समैन है, ठीक है, 8 बॉलर हैं भाई, ठीक है, और जिसमें से 5 जो है वो ऑलराउंडर है और 2 जो है इसमें से विकेट कीपर। क्लियर बातचीत इतनी डन हो गई? ठीक है भाई। अब ये कहता है assume that the team of 11 player, 11 बंदों की टीम बनानी है जिसके अंदर 5 बैट्समैन चाहिए, 5 बैट्समैन चाहिए भाई, और 3 ऑलराउंडर चाहिए, 3 ऑलराउंडर के नीचे ऑलराउंडर लिखते हैं, 2 बॉलर चाहिए, बॉलर के नीचे बॉल, और 1 विकेट कीपर चाहिए अपने को। तो हमारे पास बैट्समैन कितने हैं? 10। 10 में से मुझे कितने चाहिए? 5। तो टेन सी फाइव मल्टीप्लाई में बॉलर कितने? 8, लेकिन मुझे कितने चाहिए? 2, तो एट सी टू मल्टीप्लाई में ऑलराउंडर कितने हैं? 5, लेकिन मुझे कितने चाहिए? 3, फाइव सी थ्री मल्टीप्लाई में विकेट कीपर कितने हैं? 2, लेकिन मुझे कितने चाहिए? 1। तो ये अब आपका आंसर आ गया, इसकी प्रोडक्ट कर दो आंसर आ जाएगा, इसकी प्रोडक्ट कर दो आंसर आ जाएगा। क्लियर है बातचीत? डन है भाई? शाबाश, बताओ कमेंट करके। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
लाइक कर देना फटाफट। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे, शाबाश कमेंट करके बता दीजिए। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्लियर है, सिंपल है एकदम क्वेश्चन। नेक्स्ट देखो बच्चे, नेक्स्ट है प्रॉपर्टीज ऑफ एनसीआर। एनसीआर की प्रॉपर्टीज क्या होती है? सबसे पहले एनसी जीरो, एनसी जीरो और एनसीएन की वैल्यू वन होती है, याद रखना, ठीक है बच्चे। एनसीआर की प्रॉपर्टीज, तो एनसी जीरो निकालो या एनसीएन निकालो तो ऑलवेज क्या होता है हमारे पास, वन होता है, ठीक है। Next point number two, NCR और एनसीएन माइनस are दोनों इक्वल होते हैं बच्चे। एनसीआर is equal to होता है एनसीएन माइनस में आर, दोनों रिजल्ट आपके इक्वल होते हैं, ठीक है। तीसरा पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चे, तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि अगर एनसीआर आपका इक्वल है एनसीके के, तो एनसीआर अगर एनसीके के इक्वल है तो उस केस में आर और के का जो सम है, आर और के का जो सम होता है वो आपका एन के इक्वल होता है। किसके इक्वल होता है? आर और के का सम आपका एन के इक्वल होता है। तो अगर एनसीआर आपका एनसीके के इक्वल है तो आर प्लस में के जो होगा, आर और के का सम जो है वो आपका एन के इक्वल होगा। क्लियर बात? एन के इक्वल होगा, ठीक है भाई। चलो आगे बढ़ते हैं। Next point, NCR plus में एनसीएन माइनस are, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चे, यहां से भी क्वेश्चन एग्जाम में बनकर आता है, मैं पहले बोल रहा हूं। एनसीआर प्लस में एनसीआर माइनस वन, तो एनसीआर प्लस में एनसीआर माइनस वन इक्वल होता है आपका N plus one C R के। जैसे मान लो ट्वेल्व सी थ्री प्लस में आपको करना है ट्वेल्व सी टू, तो देख लो ये आर है और ये आर माइनस वन है, ये आर है और ये आर माइनस वन है, तो ट्वेल्व सी थ्री प्लस में twelve C two is equal to होता है आपका थर्टीन सी थ्री के इक्वल। तो n plus one, n plus one हो जाएगा, एन प्लस में वन हो जाएगा, एन में एक ऐड कर देंगे, और यहाँ पे जो बड़ा है आर आपका क्या है, थ्री है, तो यहाँ थ्री आ जाएगा। तो एन सी आर प्लस में N C R minus one, N C R plus में N C R minus one is equal to क्या हो गया भाई, क्या हो गया, N plus one C R हो गया। ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। Next, R time of N C R, इसको आप ऐसे लिख लो। पॉइंट नंबर फाइव जो है इसको आप ऐसे लिख लो, N C R divide by N minus one C R minus one, ठीक है। ये हो जाता है आपका किसके equal, N divide by R के। देखिए यहाँ एन है, यहाँ एन माइनस वन है, यहाँ आर है, यहाँ आर माइनस वन है। जैसे मैंने लिख दिया fifteen C three divide by fourteen C two, देख लो इस प्रॉपर्टी का आप यूज कर सकते हैं। ये एन सी आर है, N C R divide by है N minus one C R minus one, fourteen C two है, एक के कम है, तो आंसर आएगा आपका फिफ्टीन डिवाइड बाय थ्री।
फाइव आंसर आएगा। बातचीत डन है, मामला ओपी है। तो उस केस में आप ये प्रॉपर्टी यूज कर सकते हैं। क्लियर? सेम वही प्रॉपर्टी है बच्चे, सेम वही है। अब इसमें उल्टा हो गया, अब इसमें है N C R divide by, यहां पे आपका N plus one C R plus one, ठीक है ना। तो ये is equal to हो जाएगा आपका अब R plus one divide by N plus one है, तो वही इसका उल्टा कर लो, रेसिप्रोकल कर लो, N plus one C R plus one divide by N C R equal में हो जाएगा N plus one divide by R plus one. Property वही है, देख लो ऊपर वाले से एक कम, ऊपर वाले से एक कम नीचे है, सेम प्रॉपर्टी है, कोई फर्क नहीं है, ठीक है ना। क्लियर है बातचीत, डन है। चलो next point, N C R divide by N C R minus one equal होता है एन माइनस में R plus one divide by R के। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है पॉइंट नंबर एट कि अगर एन इवन है तो एन सी आर की ग्रेटेस्ट वैल्यू मतलब एन सी आर की मैक्सिमम वैल्यू कब होगी, जब आपका एन जो है, एन आर जो है वो एन डिवाइड बाय टू के इक्वल हो। जैसे मान लो फोर्टीन सी आर है, उसने बोला कि इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या आएगी, इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, फोर्टीन सी आर की मैक्सिमम वैल्यू। तो फोर्टीन सी आर की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, तो फोर्टीन सी आर की मैक्सिमम वैल्यू होगी बच्चे जब आर आपका कितना हो, फोर्टीन डिवाइड बाय टू मतलब सेवन, तो फोर्टीन सी सेवन जो है वो आपका मैक्सिमम वैल्यू देगा, तो फोर्टीन सी सेवन जो है वो आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है बच्चे, डन है, ठीक है। और नेक्स्ट एन अगर ओड हो तो उस केस में एनसीआर की ग्रेटेस्ट वैल्यू होती है n is equal to n minus one divide by two कर लो या n plus one divide by two कर लो, इन दोनों पे इसकी क्या आएगी, ग्रेटेस्ट वैल्यू आएगी। क्लियर बात? हाँ जी क्लियर है, डन है बातचीत, डन है भाई, इतने पॉइंट क्लियर हो गए, शाबाश, बहुत बढ़िया। हाँ जी, फिर इस क्वेश्चन का आंसर फटाफट कमेंट कर दिया जाए, फटाफट कमेंट कर दो, शाबाश। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आंसर आएगा फटाफट, शाबाश।
सिंपल है बच्चे, बहुत बढ़िया। देखो यहाँ पे अभी मैंने बताया ना, N C R, N C R अगर इक्वल हो एन सी के के, तो आर प्लस में के आपका एन के इक्वल होता है। तो थ्री आर प्लस में ये थ्री आर प्लस में आर प्लस में थ्री आपका किसके इक्वल होगा, फिफ्टीन के। तो ये हो जाएगा four R is equal to, ये उधर जाके माइनस का ट्वेल्व हो जाएगा, मतलब थ्री उधर जाके माइनस हो जाएगा तो फिफ्टीन माइनस थ्री ट्वेल्व हो जाएगा। तो आर की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री आ गई। Then the value of R, R की वैल्यू पूछी है, थ्री आ गई। Option A is the right answer. Previous year question है बच्चे ये, ठीक है। Option A is the right answer, A option आपका यहाँ पे जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर बातचीत, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट बच्चे, ये कहता है there are ten lamps, दस लैंप है in a hall, each one of them can be switched on independently, सारे के सारे एक दूसरे पे इंडिपेंडेंटली है भाई, अभी गिर जाते। Then the number of way in which the hole can be illuminated. हाँ जी, अब बताओ इसका आंसर क्या आएगा। रिकॉर्डेड तो होगी भाई। आयुष पांडे इस क्वेश्चन का आंसर दे भाई तू। आयुष पांडे क्या लेवल करा रहे हैं सर, डिफिकल्ट कराइए। आयुष पांडे इस क्वेश्चन का आंसर दे भाई, मैं देख रहा हूं तेरा नाम मेरे को कब नजर आया इस क्वेश्चन में, अभी तक तो नहीं दिखा भाई। और डिफिकल्ट लेवल, हाँ जी बता, अभी भी नहीं आया तेरा आंसर, अलग ही चल रहे हैं। कितने लैंप है बच्चे हॉल में, कितने लैंप है, दस लैंप है ना। और ये कहता है कि सभी लैंप्स के जो स्विच है वो इंडिपेंडेंट है, ठीक है। और ये कहता है कि the number of way in which the hole can be illuminated, मतलब होल के अंदर रोशनी होनी चाहिए, ठीक है, तो एक चीज देखिए बच्चे कि एटलीस्ट वन आ गया केस कि अगर हॉल में दस स्विच है, मतलब दस लैंप लगे हुए हैं, तो कम से कम अगर एक लैंप आपका, कम से कम एक लैंप है ना, तो कम से कम अगर एक लैंप आपका ऑन रहे, कम से कम एक लैंप आपका ऑन रहेगा तो आपका उसके अंदर क्या होगा, मतलब अंधेरा नहीं होगा, कह सकता हूं। तो उस केस में कम से कम एक लैंप आपका ऑन होना चाहिए। हो सकता है दो लैंप ऑन हो, हो सकता है तीन हो, हो सकता है चार हो, हो सकता है दस के दस लैंप ऑन हो, लेकिन कम से कम एक लैंप आपका जो है वो क्या होने, जो है ऑन होना चाहिए। तो N C at least one वाला केस आ गया। तो सबसे पहले देखिए एक स्विच के लिए दो कंडीशन है, या तो वो ऑफ हो सकता है या ऑन हो सकता है, दो कंडीशन है। टोटल कितने है मेरे पास लैंप, टेन, तो आप लगा लीजिए टू की पावर टेन और माइनस में कर दीजिए वन, एटलीस्ट वन के केस में वन माइनस कर देंगे, या आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं। देखिए कितने हैं, दस लैंप है, हो सकता है दस में से एक लैंप हमारा ऑन हो, हो सकता है दस में से दो लैंप हमारे ऑन हो, ठीक है। कंडीशन है बच्चे, ये टोटल अलग अलग कंडीशन मैं बनाऊंगा, ओके, टोटल कंडीशन बनाऊंगा। तो हो सकता है दस में से हमारे तीन ऑन हो, अप टू सोन हो सकता है दस के दस हमारे ऑन हो। तो ये कितने बनेंगे हमारे पास यहां पे ten C one, ten C two, ten C three, up to so on ten C ten. तो इसका फॉर्मूला होता है टू की पावर एन माइनस में वन है ना, तो ये आ जाएगा टू की पावर टेन माइनस में वन, तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। B option is the right answer, B option is the right answer. Two की पावर टेन माइनस में वन आपका रिजल्ट हो जाएगा। मामला ओमपी है, चलो बहुत बढ़िया, इतनी बड़ी कैलकुलेशन। ये कहता है कि ten letters, ten different letters of English alphabet, English alphabet के दस अलग अलग लेटर हैं, आर गिवन, हमें गिवन है। Out of these, out of these letter word of five letters are formed, ठीक है। How many words can be formed when at least one of the letter is repeated? हाँ जी, अब बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। एटलीस्ट बफर क्या है यार, क्लियर है बातचीत? अब सही है? चलो शुक्र है, शुक्र है इस बात का। क्लियर है बातचीत? डन। टू की power n minus one how sir? भाई फॉर्मूला होता है N C one, N C two, N C three plus में up to so on N C N का टू की पावर एन माइनस वन। देखिए बच्चे दस डिफरेंट लेटर है अल्फाबेट के, are given out of these letter word of five letter, पाँच लेटर का वर्ड बनाना है बच्चे। तो मैंने आपको बताया था एटलीस्ट का अगर पूछे कि at least one letter is repeated, at least one कम से कम एक ही रिपीट होना चाहिए, तो उस केस में रिपीटेशन नो अलाउड में से माइनस कर देंगे रिपीटेशन नॉट अलाउड। अगर देखिए अगर आपको रिपीटेशन अलाउड हो तो आप कितने बना सकते हैं, टेन की पावर फाइव माइनस में अगर आपको रिपीटेशन अलाउड नहीं है तब आप कितने लेटर बना सकते हैं वो निकाल लेंगे, तो उसमें से इसको माइनस कर देंगे, आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। क्लियर है बात? डन है? हाँ जी, तो रिपीटेशन अलाउड में से रिपीटेशन नॉट अलाउड वाला केस माइनस कर देंगे, एटलीस्ट वन आपके पास आंसर आ जाएगा, एटलीस्ट वन जो है वो आपका रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है भाई, क्लियर है बातचीत? नेक्स्ट बच्चे, नेक्स्ट मैं एक काम करता हूं बच्चे, रह तो थोड़ा ही रह गया लेकिन हम इसको इवनिंग की क्लास में कर लेते हैं। ठीक है बच्चे, इवनिंग की क्लास में मैं दोबारा से शेड्यूल कर देता हूं इसको, क्योंकि अभी नेट का इशू चल रहा है अपना। जो हमारी साढ़े सात बजे की क्लास होती है शाम को, उसके अंदर मैं इसको बाकी आपको करवा देता हूं, क्योंकि ये अब जो बच गया है वो काफी इंपॉर्टेंट है भाई। यहां से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता है, काफी इंपॉर्टेंट पोर्शन हमारा बच गया है, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा भाई, हंड्रेड एंड वन परसेंट कोई रोक भी नहीं सकता, हंड्रेड एंड वन परसेंट। ओके, तो अभी कोई नेट का इशू चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ जी ओके, कोई दिक्कत नहीं है, चलो बहुत बढ़िया, क्योंकि यहां से हमारे पास वही नंबर ऑफ ट्रायंगल वगैरह वाले रह चुके हैं, तो अलग-अलग टाइप के मैंने एग्जाम्पल भी इसमें इंक्लूड किए हुए हैं, तो वो इंपॉर्टेंट काफी रह चुका है। तो इवनिंग की क्लास में मैं आपको इसको सेकंड पार्ट आपको कंप्लीट करवाता हूं नेक्स्ट, यह चैप्टर मैं इवनिंग में कंप्लीट करवा देता हूं आप लोगों को, कोई दिक्कत नहीं है।
क्लियर है बातचीत? डन। एक बार सभी बच्चे जय हिंद कमेंट कर देंगे, शाबाश। सभी बच्चे एक बार जय हिंद कमेंट कर देंगे फटाफट हाई जोश के साथ। ओके बच्चे, चलो बहुत बढ़िया। तो फंक्शन का सेशन हम कल ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आज इस चैप्टर को कंप्लीट करते हैं। ओके, नो प्रॉब्लम। अरे आप लोगों के लिए जान भी हाजिर है, क्या बात कर रहे हो पांडे जी। हाँ जी, तो एक बार लाइक कर देंगे सभी बच्चे जिसने लाइक नहीं किया है। एंड गाइस मिलेंगे हम नेक्स्ट हमारी शाम की क्लास में साढ़े सात बजे की क्लास के अंदर। और प्लीज कमेंट करके आप सभी बच्चे, जितने भी बच्चे क्लास के अंदर हो, सभी के सभी बच्चे, 200 बच्चे हो, कम से कम नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप जरूर बताया करो कि आज का ये सेशन आपको कैसा लगा, क्योंकि आपका फीडबैक बहुत ही ज्यादा जरूरी है, थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। तो आप सभी बच्चों जरूर कमेंट करके ये जरूर बताएंगे कि आज का ये सेशन आपको कैसा लगा। तो मिलेंगे इवनिंग की क्लास में साढ़े सात बजे। तब तक के लिए आप सब बच्चों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।